Hello and welcome back to our channel AK Buzz और आप देख रहे हैं Tv Lounge. Tv Lounge है हमारा वो सेगमेंट जहां हम डिस्कस करते हैं पाकिस्तानी ड्रामास को और कभी-कभी हम शॉर्ट फिल्म्स को भी डिस्कस करते हैं और कभी-कभी हम टेलीफिल्म्स को भी डिस्कस करते हैं। आ, आप हमें हमारा ये शो देख रहे हैं ईद के सेकेंड दिन, लेकिन हमने ये रिकॉर्ड किया है ईद से पहले और आज हमारे साथ टीवी डिस्कशन में शामिल हैं मेरे दोस्त एहतशाम मून। कैसे हैं आज आप? बिल्कुल रॉबिन नील की बोतलें बन के आज हम आए हैं
हाँ जी, आज हम आपके लिए स्पेशली रोबिन नील की बोतलें बन के आए हैं ताकि आपके सफ़ेद कपड़े जितने भी हैं वो साफ़ हो जाएं।
और नशे में आप धुत आए हैं।
<laughs> नहीं
नशे दे विच धुत
नशे ये ये भी चलवाना है।
दिलवा दें।
खैर मसला ये है अरसलान, ये सब जानते हैं, ये एक नॉन फैक्ट है कि जब भी मैं नहा के निकलता हूँ ना मेरी आंखें फुल लाल हो जाती है और कोई कहता है, हाँ तो कोई कहता है कि मून आपने कुछ, हाँ, कुछ कुछ पिया है आपने, कुछ पिया है आपने, ये कुछ पिया है आपने।
हम जानते हैं ना, वो नहीं ना जानते जो स्क्रीन के उस पार बैठे हैं। कौन से लेवल की शराब पी है? कुछ क्या? अच्छा,
मैंने कुछ पिया शिया नहीं है, मेरी आंखें नहाने के बाद ऐसी हो जाती है।
तो तमीज़ से साबुन यूज़ किया करो।
नहीं वो साबुन की वजह से नहीं, वो पता नहीं नेचुरल ही है कुछ, शायद पानी सर पे पड़ता है तो वो आंखों में आ जाता है।
अच्छा अच्छा, गुलाबी आंखें।
हाँ।
अच्छा, तो आज हमारे साथ ऐसा नहीं है, क्यों नहीं है बताएं ज़रा, आप ही बता दें हमें।
जी <laughs> दास्तान सुनाऊं या सिर्फ बात बताऊं कि एहसन क्यों नहीं है?
मेरे तो मुंह पे सैडनेस ही आई हुई है कि जब ये एक घंटे पहले पता लगता है कि एहसन is not coming तो बड़ा ही अजीबोगरीब सीन होता है।
हाँ जी, बस एहसन की तबीयत थोड़ी ख़राब है, अल्लाह अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला उसको जल्द सेहतयाब करें।
ईद तक अल्लाह करे वो ठीक हो जाए।
हाँ ताकि
वैसे आज तो आप तो हमें ईद पे देख रहे हैं आप लोग, और
हाँ तो आपको ईद की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों। सही है,
और क्या बनाए ईद पे आप?
ईद पे मोर का कौरमा बनाना है मैंने।
मैं मोर का कौरमा बना रही थी और पाए बना रही थी और क्या हुआ?
<laughs> सो आप ईद पे मो, मोर कुर्बान कर रहे हैं।
हाँ मोर की कुर्बानी, मोर का गला काटा जाएगा इस दफ़ा।
अच्छा चलो ठीक है।
हाँ आप तो माशा नहीं, रसमलाई के कोफ्ते बिल्कुल भी नहीं बनाते।
और <laughs> रसमलाई के कोफ्ते नहीं बनाने? <laughs>
ये आप देख रहे हैं नादानियाँ सीज़न वन शेफ चाहत वाली एपिसोड।
हाँ, क्या देख रहे हैं? हाँ अच्छा चले ठीक है। खैर सो बताए मून, ईद पे क्या मसरूफियात रहती हैं इस वाली ईद पे स्पेशली?
इस वाली ईद पे मसरूफियात बहुत थोड़ी बहुत ही रहती हैं।
थोड़ी बहुत ही।
सबसे पहले सोना होता है, फिर जागना होता है, फिर जब मैं सो के उठता हूँ तो कुर्बानी हो चुकी होती है।
हम्म जी जी, शर्म तो नहीं आती आपको?
तो आप समझ गए हैं, लेकिन हमने व्यूवर्स को नहीं समझाना इस बात को, तो जो आप कह रहे हैं वही है।
क्या? हाँ नहीं, क्या वही है, मैंने तो कुछ नहीं कहा, मैं कुछ कहना नहीं चाह रहा, आप खुद ही कुछ अपने आप अज्यूम करना चाह रहे हैं।
<laughs> जो आप कहना चाह रहे हैं। मैं थोड़ा सा सुस्त इंसान हूँ, कभी कभी ईद की नमाज़ पढ़ लेता हूँ, कभी कभी नहीं पढ़ता। इस बात में मेरी बहुत बेइज्जती होती है मेरी फैमिली से, मेरे फ्रेंड से।
अच्छा, मैंने तो ऐसा कुछ भी नहीं बोला था और मैंने बोलना भी नहीं था।
लेकिन तो आप मुझे किस चीज़ पे शर्म दिलाना चाह रहे थे?
नहीं तो मैं ये कहना चाह रहा था कि ईद आप फिर सो के गुजारेंगे।
यार क्या करें फिर, और कुछ काम करने को नहीं ना होता।
अच्छा चलो ठीक है।
तो बस गोश्त खाया, और वो गोश्त में माशाल्लाह आप आपने शायद नोट किया हो, मैं तो नोट करता हूँ कि जो बड़ी ईद का गोश्त है उसमें कोई नींद की गोलियाँ शायद जानवर खा के सोता है, वो खा के ना आप सो जाते हो बस।
यूजुअली कहते हैं कि ना जो ईद, इस ईद पे जो गोश्त होता है हम वो फ़ौरन फ़ौरन कुर्बानी करके पका लेते हैं ना।
जी। हाँ।
नॉर्मली मैंने सुना है उसको सर्टेन टाइम तक हैंग करना होता है ताकि वो सारा खून ड्रेन हो जाए।
जी जी बिल्कुल। हाँ, तो वो ईद कुर्बानी का जो गोश्त होता है उसमें इसीलिए हमेशा स्मेल जाती नहीं है वो, क्योंकि खून प्रॉपरली उसका ड्रेन आउट नहीं हुआ होता जानवर का, वो फ़ौरन ही आपको जल्दी होती है कि कलेजी पकाएं, हाँ कलेजी पकाएं, हम हम जो है वो क्या कहते हैं गुर्दे को पूरे पकाएं, हम ये करें हम वो करें।
हम्म। जी। कलेजी खा लें हम फिर हैं।
तो <laughs>
नहीं एक बात बताएं, पूरा बकरा छोड़ के आपको गुर्दे कपूरे और कलेजी क्यों याद है?
ये बड़े एक्साइटेड होते हैं बच्चे, पता नहीं क्यों मुझे समझ नहीं आती है, बचपन में हम भी बड़े एक्साइटेड होते थे जी गुर्दे को पूरे खाने हैं। <laughs> तो इसलिए
ये डिस्कशन कहीं और जा रही है गाइस, गाइस।
हाँ तो इसको हम यहाँ भी हाँ फुल स्टॉप लगाते हैं।
अच्छा तो और सुनाए, ड्रामास की सुनाए, आजकल क्या सीन है?
आज ड्रामाज के सीन यही है कि हम पिछले वीक बारहा बता चुके थे एपिसोड के अंदर भी कि हम Fraud को डिस्कस इसलिए नहीं कर रहे कि हम Fraud के आने से एक दिन पहले शो रिकॉर्ड कर रहे थे ड्यू टू सर्टन रीजन।
आज भी कर रहे हैं।
फिर भी कमेंट सेक्शन हमारा भरा हुआ था कि जी Fraud Fraud Fraud, तो आपका Fraud की डबल एपिसोड लेके हम आ गए हैं, लेकिन पिछली वाली <laughs> हाँ पिछली वाली इस दफ़ा तो शायद आए भी ना, क्योंकि मेरा ख्याल है चांद रात होगी तो हाँ let's see.
यस, पिछली वाली। अच्छा अब देख लेंगे क्या सीन होता है। अच्छा नए ड्रामे आ रहे हैं कुछ,
नए ड्रामे कुछ तो नहीं, मैंने तो एक ही देखा है, बख्तावर।
बख्तावर जी, क्या कहेंगे
जी हाँ, जो कि लिखा है नादिया अख्तर ने, जो कि एक नई राइटर है, उनका पहला ड्रामा है आ, हम टीवी पे। वैसे शायद छोटे मोटे ड्रामे उन्होंने लिखे हों, लेकिन उनका डायरेक्टर का मुझे नहीं पता, मैंने नोट नहीं किया, मैंने नोट नहीं किया, लेकिन जो भी हैं वो बड़े अच्छे हैं और हमारी हम सब की, आपकी, हमारी और पूरे पाकिस्तान की फेवरेट युमना ज़ैदी हैं उसमें।
जी? डायरेक्टर कौन है? आपने नोट नहीं किया?
और दो या तीन रोल करे और किसी ने बड़ा प्यारा कमेंट किया, ये परिजाद का लेडीज लेडीज प्रीज सीक्वल है।
और मेरे ख्याल में दो रोल कर रही हैं। चलो let's see.
हाँ
अच्छा अगर लेडीज सीक्वल ले, ले, लेडीज वर्जन भी है तो वो अच्छा ही होगा।
हाँ हाँ वर्जन है, अच्छा होगा।
सो, आज हम कौन कौन से ड्रामा रिव्यूज कर रहे हैं?
आज हम जनाब आज हम जनाब डिस्कस कर रहे हैं Fraud की डबल एपिसोड, sang-e-mah की आखिरी एपिसोड, जो कि हम बहुत लेट हो चुके हैं, हमें व्यूअर से गालियाँ पड़ेंगी, लेकिन क्या करें, हमारा कुछ शेड्यूल इस तरह से होता है।
रिव्यूज नहीं, डिस्कस। जी हाँ
उसके बाद हम जो वीकली ड्रामों का हमारा सिलसिला चलता रहता है उसमें है हमारे पास Dushman, Habs, मोड़ मोहरा हमारे पास नहीं है, Chauraha और Wehem और badshah begum और mere humsafar।
नहीं है Chauraha, badshah begum, mere humsafar।
हाँ
तो स्टार्ट हम करते हैं sang-e-mah की लास्ट एपिसोड से।
जी हाँ बिल्कुल करें।
तो गाइस स्टार्ट करते हैं हम sang-e-mah से।
हाँ sang-e-mah शुक्र है ख़त्म हुआ।
जी sang-e-mah जी क्या कहना चाहेंगे?
यार sang-e-mah बहुत अच्छा ड्रामा था, बहुत अच्छे मैसेज के साथ था। जहाँ तक वो गक वाले मैसेज को लिया जाए ना, तो वहाँ तक मैं बहुत खुश हूँ।
ओके
इस टॉपिक को उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से कवर किया और उस टॉपिक को एंड तक लेके चले, और लास्ट एपिसोड में उन्होंने उसका सद्देबाब भी किया कि जो भी बंदा गक करेगा हम उसको ये ये सज़ा देंगे। सर्टन उन्होंने सज़ाएँ बताई कि उसको संसार कर दिया जाए या गांव से निकाल दिया जाए या जो भी है।
जी जी
वहाँ तक मैसेज बिल्कुल ठीक है, लेकिन जहाँ तक हम करेक्टर्स की बात करें ना, तो करेक्टर्स जो है ना बाद में जाके एंड पे जाके कुछ करेक्टर्स के साथ बर्बादियाँ हुई हैं, जैसे बर्बादियाँ तबाहियाँ जो भी आप कहें वो हुई हैं।
बर्बादियाँ
अगर ये लास्ट एपिसोड पंद्रह से सत्रह मिनट में ख़त्म हो जाती तो हम बहुत खुश होते। मैंने जब ये ये आखिरी जिरगा हुआ, जब हिलमत ने आके, हिलमत की खैर एंट्री बड़ी प्यारी थी, बड़ी खूबसूरत थी।
जी।
अगर हिलमत जो है आके उसने सारा कुछ सॉर्ट आउट कर दिया था और वक्त का फ़ैसला भी हो गया था, जिरगा हो गया था, हर चीज़ हो गई थी, अगर यहाँ तक ये चीज़ ख़त्म हो जाती तो मेरे से ज़्यादा कोई बंदा sang-e-mah से खुश ना हो पाता, क्योंकि उन्होंने एक मैसेज को बड़े अच्छे तरीके से ले किया। लेकिन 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 राइटर ने कहा मैं क्यों मैं क्यों अवाम को खुशियाँ दूँ, मैं क्यों एक अच्छा मैसेज अच्छे तरीके पे नोट करूँ, मैं तो अवाम को एक गलत मैसेज दे के जाऊँगा।
हम्म।
और वो उन्होंने एंड पे दिखाई है।
वैसे मैं मुस्तफ़ा अफरीदी एक बहुत बड़े राइटर हैं, मैं उनसे ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, मतलब
जी बिल्कुल, माशाल्लाह हमारे इंडस्ट्री के बहुत बड़े राइटर हैं, लेकिन खुदकुशी दिखाना और उसको क्या कहते हैं आप उभारना, ग्लोरीफाई करना, मुझे लफ्ज़ नहीं आ रहा था, सॉरी, अंग्रेज़ी थोड़ी सी कमज़ोर है ना।
ग्लोरीफाई करना। हम्म जी। हाँ, मेरी भी बहुत कमज़ोर है,
तो खुदकुशी को ग्लोरीफाई करना, I am sorry, कहीं पे भी कहीं पे भी अलाउड ही नहीं है यार।
अलाउड नहीं है, ठीक है।
इतना मुझे दुख हुआ जब वो शहरजाद आती है और वो नहीं नहीं रोना क्यों है, मैं तो गालियां देने को दिल कर रहा था इस तरह की डेथ के ऊपर कि वो पहले प्लानिंग कर रहे हैं, पहले रात को, नो डाउट उनकी जो आपस में डायलॉग्स थे, उनकी जो केमिस्ट्री थी बहुत अच्छी थी, लेकिन उस केमिस्ट्री को आपने एंड किस चीज़ पे किया यार कि वो अफीम पी के मर गए।
रोना पड़ना। अच्छा अच्छा जी, वेरी रोमांटिक जी।
पहले तो मेरा आवाम से ये सवाल है, मैंने कभी इस तरह के नशे नहीं किए, अफीम कितनी ज़्यादा पी के मतलब मर जाता है?
ना तो आवाम नशे करती है,
<laughs> कोई ना कोई शायद बीच में करता हो। <laughs> तो प्लीज़ आप मुझे बताएं कि अफीम की अगर आप भारी मात्रा में इस्तेमाल करते हैं तो क्या आप मर जाते हैं?
ओवरडोजिंग
हाँ, ओवरडोज से आप मर जाते हैं।
जी।
तो नहीं करना चाहिए ना। ऊपर से वो उसकी जस्टिफिकेशन क्या दे रहे हैं कि हम अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे। बहन तुम अल्लाह को खुदकुशी करके क्या मुंह दिखाओगी? कत्ल तो उसके बाप ने माफ़ कर दिया, उसके बेटे ने माफ़ कर दिया, तो कत्ल का तो अल्लाह ताला के भी ये फैसला है कि अगर जिसके जिसका कत्ल हुआ है वो माफ़ कर दे तो मैं भी माफ़ कर दूंगा, क्योंकि ये हुकूकुल इबाद का मसला है।
जी। जी।
तो उसने माफ़ कर दिया, उसके बाप ने माफ़ कर दिया, तुम दोनों अपने आप को फायर लगा के बैठे हुए फजूल में बिला वजह।
जी।
तो अल्लाह को अब बहन क्या मुँह दिखाओगे तुम? ज़रसंगा ज़रा बताओ। और तुमने अपने बंदे को भी गलत काम पे लगा दिया, इतना नेक हाजी मरजान है उसको भी खुदकुशी पे ऊपर लगा दिया।
जी।
जिस बंदे ने कभी नशा नहीं किया था वो मेरे लिए अफीम की इतनी इतनी चीज़ें खा रहा है और ये कर रहा है वो कर रहा है, क्यों कर रहा है?
जी।
नहीं करना चाहिए था यार।
अच्छा,
बाकी अगर ओवरऑल ड्रामे की आप बात करें ना, मैं ज़्यादा तो नहीं बोल रहा,
नहीं नहीं, बहुत अच्छा बोल रहे हैं आज आप।
ओवरऑल अगर ड्रामे की बात करें तो आप पूरे ड्रामे में से एक चीज़ ऐसी है जिसको आप निकाल के साइड पे कर दें, आपके ड्रामे पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। बताए कौन?
हम्म। हिकमत गुलमीना।
बहुत बड़ा नाम बताऊंगा।
अच्छा, वो कौन है?
शहरजाद शहरजाद।
Shehrzad Shehrzad yes yes
कोई ज़रूरत नहीं थी शहर से एक लड़की को बुलाने की, आर्टिकल लिखने की, न्यूज़ जो भी वो करती है वो उसको बुला के, और वो लड़की आके गांव की लड़कियों को हेल्प कर रही है कि वो गक के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाए। नहीं दिखाना चाहिए था, दिखाना चाहिए था कि गांव की औरतें खुद इतनी स्ट्रॉन्ग हो चुकी हैं कि वो अपने लिए खुद स्टैंड लें। क्यों हमेशा ये दिखाते हैं कि शहर की कोई स्ट्रॉन्ग लड़की, कोई लड़की इस तरह से गांव में आई है और उसने गांव के लोगों की सोच बदल दी।
Man, in the end Zarghuna ने ही फैसला लिया ना तो Zarghuna was a brave lady strong lady.
final हाँ strong enough, हाँ she was strong enough. तो मेरे ख्याल में अगर शहर शहरजाद का कैरेक्टर पूरे ड्रामे में ना भी होता तो मेरे ख्याल में ड्रामा बड़ा अच्छा चल जाता।
जी।
हमें प्रॉपर प्रॉपर प्योर कल्चर जो है ना वो आ, उसका पीरापुर कह रहा हूँ <laughs> लसपीरान का नज़र आता।
जी। लस्पीराना जी।
तो मेरे ख्याल में this was all about मेरी तरफ से। आ, अगर मैं sang-e-mah आ रही पाँच मिनट पहले ख़त्म हो जाता तो उसको मैं दस में से ज़रूर आठ स्टार देता, लेकिन मैं अब इसको दस में से पाँच स्टार दूंगा। एक्टिंग वाइज जब हम बात करें, सॉरी, तो आतिफ असलम ने का डेब्यू था एज एन एक्टर, बहुत अच्छा खूबसूरत। और नुमान एजाज माशाल्लाह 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 चुम्मेश्वरी परफॉर्मेंस, <laughs> ये डी I D I D से निकाला है मैंने, ठीक है।
ये कहाँ से आप मेरे टेरेंस Lewis आ गए हैं? हाँ।
तो चुम्मेश्वरी परफॉर्मेंस नुमान एजाज साहब की, बाकी सामिया मुमताज़ की बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी, हाँ सानिया सईद की, मैम की, हर किसी की एक्टिंग पे कोई सवाल नहीं है।
जरगोना उमैर राना
उमैर राना की, और सॉरी उनकी नहीं मुझे अच्छी लगी,
इनकी
छोड़ दो, कुछ टिकटॉक टिकटॉक है।
नहीं बताओ। टिकटॉक पे ओके डब स्मैश करने वाले।
हाँ डब स्मैश वाले, ठीक है।
अच्छा अच्छा ठीक है।
तो उनकी उनकी उससे मैं इतना कोई प्रभावित नहीं हुआ, बाकी अच्छा ड्रामा था।
हम्म।
लेकिन मुझे लग मुझे यार अच्छा, मैंने ना एक दिन बैठ के अरसलान ये सोचा,
मेरी बारी कब आएगी? अच्छा ठीक है।
थोड़ा सा बोलने थे, आज मुझे मौका मिला बोलने का खुल के। मुझे लगता है कि sang-e-mah जो ड्रामा है ये या तो कोई टेलीफिल्म हो सकती थी दो घंटे की,
ये आपने मेरी बात क्यों चुराई है?
मुझे क्या पता आप कहाँ लिख के बैठे हुए हो, या तो ये टेलीफिल्म होनी चाहिए इस दो घंटे की, या एक मूवी होनी चाहिए थी कि एक टॉपिक को आप लेके आए, उस टॉपिक के ऊपर आप छब्बीस किस्तों का ड्रामा नहीं बना सकते, ये requirement नहीं थी।
Okay that's what I I was about to say कि sang-e-mah का जो ओवरऑल क्रक्स है it only requires two to three episodes या कुछ इस तरह से जैसे आपको याद होगा वो बांग्लादेश पे एक uh, चार एपिसोड का uh, जो बिछड़ गया था उसका नाम नहीं
जी जी ji जी एग्जैक्टली, हाँ जो भी छड़ गए, हाँ हाँ अच्छा वो जो उनका था एहतशामुद्दीन का, हाँ हाँ उसका नाम था कुछ और था, हाँ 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 हाँ
एहतशामुद्दीन का चार एपिसोड वाला एक मिनी सीरीज थी कुछ और था तो आप उस तरह सा कर सकते थे कि गक पे अगर आपने गक को आ, करना है तो उसके हिसाब से आप चार एपिसोड में अगर आप ये पूरा गक दिखा सकते थे लेकिन उसके लिए इतना स्ट्रेच किया गया वो ज़रूरत नहीं थी।
दिखाना, जी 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 ज़रूरत ही नहीं थी, इतने कैरेक्टर बिला वजह डाले गए जो जिनके बगैर ड्रामा हो सकता था।
जी जी जी
मस्तान के बगैर ड्रामा हो सकता था, हर्षाली के बगैर ड्रामा हो सकता था, शहरजाद के बगैर ड्रामा हो सकता था, ठीक है।
जी
बाकी सारे करेक्टर आपके गांव के जो अहम अहम हैं उनको लेके आप ड्रामा बना लो, बात खत्म। हाँ तो ये है या अच्छा
जी जी। So it's my turn now. For me Sang-e-Mah was very you can say कि एक शायद उस तरह से कन्वे नहीं हो पाया जिस तरह से वो रिक्वायर्ड था।
हाँ।
नंबर वन गक हमने सुनने गक हम हमने पहली दफ़ा sang-e-mah के थ्रू जाना कि गक कोई चीज़ होती है।
हाँ हाँ। होता क्या है?
और इसके अलावा जो है शुरू में जिस तरह मुझे जितनी चीज़ें कंट्रोल्ड लग रही थी उतनी एंड में अनकंट्रोल्ड हो गई। सबसे पहले हम सुसाइड की बात कर लेते हैं।
जी।
जब गक वाले मसले पे आप इतनी बड़ी बात कर रहे हो कि गक किसी एक औरत की ज़िंदगी का राइट छीन लेता है, तो आप फिर ये भी चीज़ नहीं दिखा सकते कि एक इंसान के पास भी ये राइट नहीं है कि वो अपनी ज़िंदगी छीन ले।
हाँ। हाँ।
आ, मतलब अगर आप गक को आ, वो कर रहे हैं, गक को कह लें कि डिनाई कर रहे हैं, तो फिर आप ख़ुदकुशी को कैसे ग्लोरीफाई कर सकते हैं, जबकि गक और ख़ुदकुशी दोनों ही उतने ही बड़े गुनाह हैं जितने बड़े आ,
डिनाई कर रहे हैं यार। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे है। बिल्कुल ऐसे बिल्कुल ऐसे है। मतलब एक गुनाह को आप गलत कह के दूसरे को आप अच्छा कह रहे हो, ग्लोरीफाई कर रहे हो।
गलत कह के दूसरे को अच्छा नहीं या इस तरह से ग्लोरीफाई कर, मतलब ये कोई एक अच्छा स्टेप नहीं था दिखाने वाला। और जिस तरह का आप करेक्टर हमें बता रहे हैं, आप हमें जरसंगा को जिस तरह से इंट्रोड्यूस कराते हैं, जिस तरह हाजी मरजान को जितना मजबूत इंट्रोड्यूस कराते हैं, उस तरह आपने उनको जो है कमज़ोर दिखा दिया एंड में।
हाँ। जी। लेके नहीं ना चले उसको।
आप उनको अपनी लड़ाई लड़ने का मौका दिया जाता, जबकि उनकी लड़ाई उनके बिहाफ पे कोई और लड़ रहा है।
हाँ हाँ।
और जरसंगा इजीली अपना केस पुट ऑन कर सकती थी, और उसके बाद जो होना था वो अगर आपने ख़ुदकुशी ही डिसाइड कर ली थी तो अगर एक पे जो भी आ, वो आता है इल्ज़ाम, मतलब एक पे जो भी सज़ा आती है तो दूसरा बाद में कर लेता, मतलब या मैंने अगेन I again से कि मैंने दस हज़ार दफ़ा ये बात मैं कह कह के मर चुका हूँ कि आपने सुसाइड ही दिखानी है, आपने करेक्टर्स मारने ही हैं।
मतलब हाँ आप ये कह रहे हो ना,
मेंटल ब्रेकडाउन भी एक चीज़ होती है, नर्वस ब्रेकडाउन भी एक चीज़ होती है, नेचुरल डेथ भी कोई चीज़ होती है।
नेचुरल डेथ भी होती है बिल्कुल।
आप इस तरह से दिखा सकते हैं कि वो दोनों बैठे बैठे मर गए।
हाँ।
इससे हमने कई मूवीज़ में देखा है।
यार मेरे पास तुम हो में यही हुआ था तकरीबन दानिश के साथ।
दानिश का तो हार्ट फेल हो गया था ना, या एक हमने कोई मूवी देखी थी दोनों एंड में इकट्ठे ही मर जाते हैं।
हाँ हाँ। जिस तरह मतलब
आ,
मतलब उनका इतना रूहों का ताल्लुक है तो रूहों का ताल्लुक कैसे भी दिखाए जा सकते हैं।
अगर उनके रूहों का इतना ताल्लुक है तो आप वैसे दिखा सकते हैं कि वो लोग बर्दाश्त ही नहीं कर पाए, आ, लेकिन आ, इस तरह से दिखाना जस्टिफाइड नहीं था।
हाँ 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 हाँ। हम्म,
रही बात गक की, तो गक पे you are right कि एक टेलीफिल्म भी हो सकती थी और एक ऐसी या कोई एक मिनी सीरीज़ भी हो सकती थी कि गक क्योंकि हमने sang-e-mah से पहले आज तक कभी सुना नहीं, और हमारे लिए ऑडियंस को ये पहुंचाना मैसेज कि गक भी कोई चीज़ होती है, आ, उसके लिए एक टेलीफिल्म बहुत पुरअसर हो सकती थी, आ, लेकिन उसको इतना खींचा गया, वो एक प्रॉब्लमेटिक चीज़ थी।
हाँ हाँ। बिल्कुल हो सकती है। नहीं सुना। हाँ बिल्कुल ऐसे है। जी।
इसके अलावा बहुत सारी चीज़ों का क्लैरिफिकेशन भी प्रॉपरली नहीं हुई, लाइक हर्षाली और वो एंड पे कहा क्या कर रहे हैं we don't know, हमें हिकमत और गुरमीना का भी समझ नहीं आती।
हम्म। गुलमीना। हाँ।
एंड the thing is कि जरसंगा का मैंने हमेशा से जब एपिसोड वन भी हुआ मैंने तब भी डिस्कस किया, The shawl जो वो पहनती हैं जरगोना सॉरी वो जो डॉट्स वाली शॉल है आ, अच्छा अब एक तो मसला ये होता है कि हम ऑडियंस चीज़ें देख के ख़ुद से भी अज्यूम करने लग जाते हैं कि ऐसा है कि वैसा नहीं है।
जरगोना। हाँ हाँ अज्यूम कर ले हाँ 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 हाँ
बट the thing is कि अगर आप वो शॉल पहन रहे हैं तो उसके उसके बिहाइंड एक एक, एक हिस्टोरिक रेलेवेंस है।
रेलेवेंस दिखाएं, बताएं हाँ हाँ हाँ
आ, कि आ, मैंने जैसे लास्ट टाइम भी बोला तब हमारी व्यूअरशिप इतनी नहीं थी तो मैं सोचा हूँ कि इस मैं दोबारा बोल लूँ कि जो सवाबी में ये एक ट्रेंड है कि जब आ, सिखों ने हमला किया आ, जो है पख्तून पे मतलब लाइक प्री प्री पार्टीशन की ये बात है और बहुत पुरानी बात है।
हाँ हाँ जी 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 हम्म हम्म
तो जब खान या वो उस जगह के पठान जीत गए तो उनके जो शहीद लोग थे तो उनकी बीवियाँ आईं और उन्होंने अपनी अपनी सफ़ेद चादरें उनकी लाशों पर डाली, जिनकी और जब उन पे वो खून के डॉट्स बने, वो जो डिफरेंट डिफरेंट डॉट्स हैं तो वहाँ से निकलती है वो सवाबी की एक सकाफती चादर जो थ्रू आउट ये शॉल जो थ्रू आउट जरगोना ने पहनी।
बिछा दी हाँ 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 शॉल जी
आ, अगर आप दिखा रहे हैं कि वो अपने नसरुल्लाह का बदला ले रही है और उसने वो शॉल पहनी हुई है आ, आ, क्योंकि वो शॉल की रेलेवेंस ये है कि वो औरत की मजबूती को दिखाती है।
हाँ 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 हाँ
आ, तो आप उसको आ, उसका भी कोई एक एंड करें। अगर आपने उसका एंड कर लिया है जो कि आपने बीच में कर भी लिया था कि नसरुल्लाह का बदला हो चुका है तो आप वो शॉल पहनना जरगोना की हटा दें।
बिल्कुल।
सो that's तो फिर उस शॉल की कोई रेलेवेंस नहीं बनती। आ, कोई कह लीजिए कि अंडरलाइंग मीनिंग नहीं आता कि जब उन्होंने शॉल क्यों पहनी हुई है।
हाँ हाँ
सेकंड अगर मैं बात करूं तो कुछ ची, कुछ चीज़ें लास्ट एपिसोड में बहुत इम्पैक्टफुल थी। आ, आ, जिस तरह से वो जिरगे को कंडक्ट करती हैं जरगोना वो बहुत इम्प्रेसिव था।
हाँ
इसके अलावा जो चीज़ें आप सोच रहे हैं शहज़ाद वाली वो मैं भी सोच रहा था कि उसका वहाँ पे खड़े होके औरतों के लिए औरतों की नुमाइंद नुमाइंदगी करना इतना रेलेवेंट नहीं था।
हाँ हाँ नहीं है मतलब आपने फिर यही दिखाया ना कि शहर की औरत आके गांव की औरतों को एजुकेट कर रही है।
आ, अच्छा अगर जी लेकिन आ, मुझे एक चीज़ से इतराज़ है कि गक का अगर आपने कोई सज़ा मुकर्रर भी की है तो बेस्ट तरीका ये होता है कि वो सज़ा अपने घर से स्टार्ट करें।
हम्म
मैं नहीं चाहता था कि हिलमंद को की शादी शहज़ाद से होती उसे माफ़ कर देती गुलमीना क्योंकि इस तरह से एग्जाम्पल सेट नहीं होंगे।
हाँ और उसको माफ़ कर देती गुलमीना। हाँ
कल को फैमिली फिर वही ऑनर किलिंग वाला सीन स्टार्ट हो जाता है कि जब आपकी फैमिलीज़ आप जैसे वो हम कंदील बलोच की बात करते हैं कि अगर हम कंदील के भाई को सज़ा नहीं देंगे तो हमारे लिए ऑनर किलिंग की कोई एग्जाम्पल नहीं होगी।
हाँ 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 जी नहीं
तो अगर आप हिलमंद को सज़ा नहीं देंगे तो आप कोई एक एग्जाम्पल सेट नहीं करेंगे गक की लोगों के दिल में डर नहीं बैठेगा।
सेट नहीं कर पाओगे लोगों के दिल में डर नहीं बैठेगा।
और वही इवेंचुअली वही हुआ, वो उन्होंने में दिखाया भी कि कुछ और गक भी हो गए हैं।
हाँ
तो प्रॉपर हल तो यही बनता था। और इसके अलावा जो जो जरसंगा ने किया गक के लिए आ, उसकी सज़ा बख्श दी जाती इस तरह से करके तो वो एक समझ में आने वाली चीज़ थी।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
आ, लेकिन it's okay मतलब अब ख़त्म हो गया sang-e-mah बट
हाँ let's bygones be bygones.
हाँ ऐसे ही बोलते हैं।
हाँ।
लेकिन प्रॉब्लम है इसके मेरे लिए ये एक कोई बहुत ज़्यादा इम्प्रेसिव ड्रामा नहीं रहा।
नहीं था।
बट शुरू में it was like कुछ शुरू के दस बारह किस्तें बहुत अच्छी थी लेकिन जितना ये आ, आ, अपने मतन से हटता रहा उतना वो मेरे लिए बोरिंग होता सो,
हाँ हाँ। बिल्कुल ऐसे ही है। कभी शहर में चले जाते हैं, कभी नर्सें दिखाते हैं, कभी डॉक्टर दिखाते हैं।
एक्टिंग तो किसी की हम कह ही नहीं सकते डायरेक्शन भी अच्छी थी बट the thing is कि स्क्रिप्ट जो है मुझे वो इतना स्ट्रांग नहीं लगा जितना संगे मरमर का था।
इम्पैक्टफुल नहीं। जी जी हाँ तो होस्ट आप है।
जी that's it. <laughs> मैंने बहुत बातें बहुत मैंने बहुत ज़्यादा बोल लिया है।
<laughs> मैं जिस तरह बोला था मेरा गला खुश्क हो गया, अब आप आए, होस्ट आप है।
जी सो ये है जी sang-e-mah इसके साथ ही इस पे लगता है फुल स्टॉप का ठप्पा।
हाँ आप कितने नंबर दोगे sang-e-mah को दस में से, ज़रा ये तो बताएं।
मुझसे पूछ रहे हैं आप?
हाँ जी बिल्कुल।
I don't want to rate this drama.
अच्छा अच्छा, ये भी सही है, ऐसे करके ना, ऐसे करके अरसलान ने ऐसे कर दिया है।
<laughs>
मैं अपने हाथ साफ कर लेता हूँ, कहीं मेरे पे ना कोई सवाल आए।
नहीं
खैर
नहीं मुझे क्या मैं रेट के करूँ हो सकता है कुछ अच्छा तो आर्ट आर्ट की चीज़ों का ये भी एक बहुत बड़ा मसला होता है कि आ, आप नहीं एक यूनानिमसली यूनानिमसली नहीं कह सकते कि it was a good drama ये मतलब हो सकता है मुझे अब badshah begum पूरी दुनिया को बुरा लगता है खैर इस वीक के बाद लगे लेकिन आ, वो अब अब हमें अच्छा लगता है हम क्या करें।
सब्जेक्टिव होती है ना, सब्जेक्ट। अब हमें बुरा लगता है। हाँ।
तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ।
जी जी
तो नेक्स्ट जो ड्रामा सीरियल हम करने जा रहे हैं उसका नाम है Fraud.
जी डबल एपिसोड।
जी मोन Fraud की डबल एपिसोड जी क्या कहेंगे
जी हाँ, Fraud की डबल एपिसोड में बहुत कुछ हुआ, कुछ अच्छा हुआ, कुछ बुरा हुआ। जो कुछ भी हुआ उसको सम अप करने के लिए मेरे पास तीन लानते हैं।
किस किस को देनी है?
एक करोड़ दी लानत है, एक लाख दी लानत है, एक हज़ार दी लानत है।
किस किस को?
पहली लानत करोड़ दी लानत ये निसार साहब को।
किनू?
निसार साहब की बेटी उजड़ के घर आके बैठी है, सारा कुछ हो गया है, अब आके उसकी शाजिया ने उसे रिश्ता मांगा है और वो तैयार हो गया है कि मेरी बेटी को, मतलब माँ बाप के पास सिर्फ एक ही सोल्यूशन क्यों है बेटी के लिए कि इसकी बस शादी हो जाएगी तो इसकी ज़िंदगी बन सकती है, उसके अलावा वो लाइफ में कुछ नहीं कर सकती। भाई तुम्हारी बेटी माया पढ़ी लिखी है, वो ज़िंदगी के साथ और बहुत कुछ कर सकती है। और उसने कहा भी कि बाबा मैं अभी शादी के लिए रेडी नहीं हूँ। कितने महीने, दो तीन महीने हुए हुए होंगे बेचारी की तलाक को, तुम लोगों को भाई पेचश लग गए हैं, <laughs> ठीक है कि हमारी बेटी की शादी हो जाए बस और कुछ ना हो। निसार साहब फिर उसके आगे हाथ जोड़ रहे हैं, मेरी इज्जत रख लो, शादी कर लो, नाइल से शादी कर लो, नाइल से शादी कर लो। निसार साहब आपको एक दफ़ा फिरने लगी यार आपकी बेटी के साथ इतना बड़ा Fraud हो गया है, आपकी बेटी उजड़ उखड़ के घर आ गई है, फिर भी आपको पड़ा है कि मैंने अब ते अपनी तीन ब्याह के रहना है, मैं अपनी तीन ब्याह के रहना है। सॉरी निसार साहब, आपके ऊपर करोड़ की लानत। ठीक है,
But do you think कि ये हमारे यहाँ होता नहीं है माशरे में?
होता है, बिल्कुल होता है, लेकिन हम माशरे को एजुकेट कर रहे हैं ना अपने ड्रामास के थ्रू।
बट माशरे को एजुकेट इस तरह से किया जाएगा, that's what I am saying अभी लास्ट sang-e-mah में कि आपने अगर एजुकेट करना है तो आपको एक बुरा इमेज तो दिखाना पड़ेगा।
जी हाँ हाँ, अच्छा,
सो, अगर निसार का बुरा इमेज दिखा रहे हैं और उसकी जो जल्दबाजियां हैं उसका उसकी बेटी क्या आगे आ रही हैं, so that's was the whole idea behind that.
उसकी बेटी क्या आगे आ रही हैं, वो बेचारी सफ़र कर रही है,
जो आप कह रहे हो कि निसार साहब को सब्र नहीं है, तो उस सब्र का फल क्या उसको मिला है?
नहीं मिला ना बेचारी को बेसब्री का।
बेसब्री का। So that's what that's what the whole idea behind this.
मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि ज़ंजबील बताना ये चाह रही हैं कि इस, इस तरह से उसकी लाइफ में चीज़ें अनफोल्ड हो रही हैं माया की लाइफ में।
बताना ये चाह रहे हैं। यस यस यस, तो लॉजिकल नहीं है।
ठीक है, चलो कि चलो करोड़ की लानत वापस, लानत वापस मेरे मुंह पे।
<laughs> लानत वापस। हाँ हाँ चलो नेक्स्ट,
<laughs> लाख की लानत नाजली पे, शाजिया पे।
ला की लानत। ओके
उसका बेटा बारहा कहता रहा कि मैं शादी नहीं करूंगा, नाइल ने कहा मैं शादी नहीं करूंगा, फिर भी उसने बरातें तैयार कर ली, उसने मेहंदियां कर ली, उसने ये कर लिया, उसने वो कर लिया।
जी जी, That's what माँ do,
अपने बेटे की शक्ल देखो
माएँ हमारी यही करती हैं। Do you think?
यार, मेरी बात सुनो, माएँ करती होंगी, लेकिन तुम्हारे ऊपर मुझे पता है उसके ऊपर उसके भाई के बहुत एहसान आता है, ठीक है, निसार साहब ने बहुत कुछ किया है, लेकिन तुमने अपने बेटे की आंखों में नहीं देख रही कितनी बगावत है।
जी
आपने नहीं देखा नाइल की आंखों देख मुझे खौफ आता था उन एपिसोड्स में कि नाइल क्या
तो तो अच्छा, आप नाजली को, अच्छा आप आप शाजिया को लानत किस लिए दे रहे हैं?
शाजिया को, हाँ इसलिए कि तुम तुम्हें पता था तुम्हारा बेटा शादी के लिए राजी नहीं, फिर भी तुमने बारात भी तैयार की, तुमने मेहंदियां भी की, तुमने सब कुछ किया।
हाँ अच्छा, अगर आप कह रहे हैं कि इन एक्ट्स को लानत देनी चाहिए तो फिर तो उनको भी बनती है।
हाँ हाँ एक्ट्स को, हाँ हाँ इनको निसार निसार साहब को तो बनती बनती है, हाँ हाँ ठीक है, लाख की, हाँ अब हजार की लानत है नाइल को।
<laughs> निसार साहब को भी, हाँ इनको भी बनती है, ठीक है। लख दी लानत, लख दी लानत है ये। अच्छा ठीक है, अच्छा ठीक है,
तुमने अपनी माँ को कहा तो सबसे छोटी लानत इसके लिए है, क्यों है? क्योंकि सबसे कम कसूर इसका है, इसका कसूर नहीं है।
इसका कसूर नहीं है।
इसने माँ को बताया, इसका कसूर मैं आपको बताता हूँ क्या है।
एक और कसूर है वो मुझे मेरे भी है, मैंने भी कहना है।
हाँ जी, इसका कसूर ये नहीं है, इसने अपनी माँ को मना कर दिया कि मैंने शादी नहीं करनी, मैंने माया से शादी कर नहीं करनी, मैं सेकंड हैंड लड़की से शादी नहीं करूँगा।
That's very bad, वैसे बहुत गलत बात।
कितनी गलत हरकत है। तुम उससे प्यार करते हो यार, तुम्हें मोहब्बत है उससे जी। सिर्फ जो है वो पता नहीं कौन गैरतमंद नहीं होता, महबूब भी गैरतमंद होता है।
मुझे ये बात पसंद नहीं आई थी, लास्ट में हमारी बहस भी हुई थी इस बात पे।
हाँ हाँ, कितना गलत आप मैसेज पोर्ट्रे कर रहे हैं। मतलब एक दफ़ा एक लड़की की डाइवोर्स हो गई है तो उसका ज़िंदगी की खुशियों पे कोई हक नहीं। वो जो रिश्ता आया था, अल्लाह माफ़ करे, वो वो औरत कहती जी मेरा भाई कभी बाप नहीं बन सकता, आप अपनी बेटी का रिश्ता दे दे मुझे।
<laughs> हाँ।
तो ये
इसे ही होता है ना, इस तरह की लड़कियों के लिए इसी तरह के रिश्ते आते हैं, जो कि बड़े दुख की बात है। क्या कुंवारा लड़का तलाक याफ्ता औरत से शादी नहीं कर सकता? अगर एक कुंवारी लड़की दस बार शादीशुदा बंदे से शादी कर सकती है हमारे सोसाइटी में, तो हमारे इसी सोसाइटी में एक कुंवारा आदमी एक शादीशुदा एक तलाक याफ्ता औरत से शादी नहीं कर सकता? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है।
जी।
तो नाइल के ऊपर जो लानत है ना, वो इस वजह से है कि तुम्हारे मामू ने तुम्हारे लिए क्या कुछ नहीं किया।
जी।
इतना उसका मुंह काला ना करवाओ। तुम तुम्हारे पास सोल्यूशन था, तुम मामू के पास खुद जाते, कहते कि मैं माया से शादी नहीं करूंगा, आप मेरी माँ को रोक ले, मेरी माँ तो ओवर एक्साइटेड हुई पड़ी है, उसने तो सब कुछ कर लिया है, वो तो जज्बात में काबू नहीं आ रही, मैं जज्बात काबू, आप अपने भी जज्बात काबू में रखें, मैं ये शादी नहीं करूंगा। सिंपल।
कह चुका है कई दफ़ा।
मामू के पास जाता है, किसी और को कह देता, माँ को ही कहा सिर्फ, वो तो अंधी है, शाजिया तो पागल है, तो <laughs> सॉरी, तो ये हाँ शाजिया नाइल बेटा मैं मर गई, मैं लुटी गई, मेरे को कुछ नहीं रह गया।
ओके। हाँ। शाजिया कब आओगी बारात लेके? हाँ। अच्छा खैर, now good things, सैल्यूट जी,
लेकिन हाँ ठीक है, जहाँ पे तीन लानते दिए हैं वहां पे तीन सलाम भी हैं इन तीनों की एक्टिंग्स को।
तीनों क्या
निसार साहब ने बहुत अच्छा किया एक्टिंग, जब वो एकदम पागल हो जाते हैं और ड्राइव करते हुए वो एक लड़के का एक्सीडेंट कर देते हैं और थाने में देन घर आके देन सारा कुछ।
हाँ। हाँ।
नाजली नसर था उनका नाम, शायद उनका कोई और अब नाम चेंज हो गया, शायद उनकी शादी हुई किसी नसर आदमी से, तो शायद इस वजह से उनका नाम कुछ और आता है। चलो नाजली कह देता हूँ या शाजिया कह देता हूँ। उनकी एक्टिंग को भी बहुत खूबसूरत उन्होंने काम किया है।
जी सैल्यूट
जब वो नाइल को मारती हैं थप्पड़, उनको कहती कि तुम हो ही एहसान खरामोश, पता नहीं किसके ऊपर चले गए हो तुम, तुम्हारा बाप तो इतना गैरतमंद इंसान था और ये वो सारा कुछ खूबसूरत।
इसका मामू पे
और पहली दफ़ा मुझे <laughs> अदनान समद खान की एक्टिंग भी पसंद आई, जब उसने कहा कि उस इंसान से मैं बदला लेना चाहता था, उसने कचीची वट्टी, वो कचीची मुझे भी आई।
ओके। हम्म हर हर
हाँ, तो इन तीनों को लानते भी और सलूट भी। हमारी माया बेचारी बीच में रह गई, माया का कुछ था ही नहीं इन दो एपिसोड में, इतना ख़ास कोई उनका रोल नहीं था।
जी, उनकी तो एक्टिंग इतनी अच्छी थी जी।
इस इन तीन इन दो एपिसोड में ज़्यादातर इन्हीं तीनों लोगों का रोल था जिनको मैंने डिस्कस कर लिया। बाकी उधर फ्रॉडियों के फ्रॉडियों के आपस में लड़ाइयाँ हो रही हैं कि वो वो उसने घड़ी महंगी ले ली है और उसने ये कर लिया, उसने वो कर लिया है।
हाँ। जी।
लेकिन मुझे उसका एहसन खान का पॉइंट बड़ा पसंद आया कि भैया आधा आधा हिस्सा करो, आधा मैं लूँगा आधा तुम दोनों लोगे। लेकिन फिर उसको उसकी औकात याद दिलाती कि जब तुम आए थे ना मैडम मैडम करते करते, तो ये हुआ था।
ये आप पिछले पिछले एपिसोड की बात कर रहे हैं
पिछली से पिछली है, लेकिन हाँ औकात तो याद दिलाई थी ना उसने। Then Annie जा एनी जैदी एनी जैदी की एक्टिंग भी बड़ी पसंद आई, बड़ा अच्छा है करेक्टर करती है।
ji. कौन?
आप इस तरह के करेक्टर किया करें जो madam है, जो कि इनकी माँ बनी थी, हाँ हाँ हाँ, तो उनका भी बड़ा अच्छा करेक्टर था।
अच्छा वो जो okay okay मैडम madam X ओके
तो ओवरऑल Fraud का एपिसोड को अगर मैं देखूँ तो मुझे इतनी ख़ास पसंद नहीं भी आई, लेकिन पसंद भी आई है तो ओके है, ड्रामा ठीक जा रहा है। अब आगे देखते हैं क्या होता है, Fraud अगला Fraud क्या होता है। देन जो है वो हमारी माया कैसे इन लोगों से बदला लेती है, वो मुझे इंट्रीग कर रहा है। ठीक है, तो that's it.
okay okay I have a so many like things To discuss in Fraud, लेकिन वो स्टोरी से वो एज सच एक्टिंग तो अच्छी है ही है, हम कोई स्टोरी की बातें नहीं करें, हम बात करेंगे करेक्टर्स के बारे में, हम बात करेंगे कि किस तरह के घर से वो आते हैं।
सवालात हाँ। हाँ। जी। जी।
अच्छा, इस तरह के घर आ, लेकिन ये बातें, कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कहने में बड़ी खूबसूरत लगती हैं, लेकिन जब अमल करने पे आओ तो बहुत आप आपकी आपकी भी पैक हो जाती है, ठीक है।
जी। हार्ड होती हैं आपके लिए, हार्ड हिटिंग।
सो <laughs> अच्छा, अब हम बचपन से सुनते आए हैं, हम बचपन से जो पढ़ा लिखा माशरा है, जो
<laughs> जी।
कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ जाते हैं और इस्लामियात भी पढ़ते होंगे, लाजिम सब्जेक्ट है, उसमें कहा जाता है कि बेवा से शादी कर लो तो ज़्यादा सवाब है,
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म, हाँ, सवाब मिलता है। बड़ी उम्र की औरत से शादी करो।
और शादी कर लो सवाब है, तलाक याफ्ता से शादी कर लो तो सवाब है।
हाँ हाँ। हम्म,
लेकिन the thing is कि जब ये आप पे करने को आती है तो आपकी पैक हो जाती है, ठीक है।
हाथ में आ जाती है।
सो आ, अब आपका सवाल ये है कि जब हम बार बार कहेंगे कि एक तलाक याफ्ता से शादी कर लो, तलाक याफ्ता से शादी कर लो, पहले आप ये देखिए क्या आप खुद ये करेंगे कि नहीं। जितने भी ये लोग होते हैं, वही बात आती है सेट एग्जाम्पल वाली, ठीक है।
हाँ बिल्कुल, बाय रूल, set rule by example.
तो आप इसको किस तरह से सेट करेंगे? आप कहने को ये बातें बड़ी खूबसूरत लगती हैं, किताबी बातें पढ़ने में तो बहुत ही प्यारी होती हैं, बहुत ही प्यारी होती हैं कि किताबों में प्यारी लगती है, नहीं सुनने में भी बड़ी प्यारी लगती हैं, सुनने में, कहने में, ओह हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन अमल करने में तो हम दूर दूर तक कहीं पे भी नहीं हैं।
जी। और वो किताबों में प्यारी लगती है। जी। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल ऐसी है।
So the things Nile were saying, वो उसका उस वो भी एक एक हमारे मुंह पे चपेट है कि उसको नहीं नज़र आ रही ये चीज़ें।
हम्म। हाँ।
सेकंड थिंग is कि लेकिन आ, अगर जब आप किसी से प्यार करते हैं ना तो फिर तो आप प्यार करते हैं ना, फिर तो आप खामियां नहीं ढूंढते।
यार प्यार में आप नहीं, मैं वही कह रहा था कि अब शायद वो मोहब्बतें रही नहीं है हमारे मुआशरे में।
सो it means जी, तो it means I was right, it it means I was right कि जो है आ, आ, वो दोनों, ये कौन कहता है,
हाँ। लो पसीना पूछ लो। ये एक मूवी का डायलॉग है। वो आंखों में शरारत है, मुझे कुछ तुमसे कहना, गाने में कहता है लो पसीना पूछ लो।
कौन सी? हाँ ऐड कर देना तो अच्छा
ओके। लो पसीना पोंछ लो।
खैर, तो वो ना आ, मेरी बातें आपने भुलवा दी,
आप कुछ कह रहे थे, <laughs> मेरा पसीना बीच में आ गया।
पता नहीं क्या पसीने ने जो है ना मेरा काम खराब कर दिया। खैर नहीं आ, तो वही अमल की मैं बात कर रहा था।
हाँ।
खैर अच्छा हाँ, ये मैंने शुरू के एपिसोड में कहा था नाइल को कोई मोहब्बत नहीं है माया से, जिस तरह की चीज़ें चल रही हैं माया को नाइल से नहीं है, नाइल को माया, माया से नहीं है।
हाँ हाँ, उसको नहीं है। हाँ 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 हाँ, बिल्कुल ऐसे ही।
लेकिन न माया की जो एक दुख था वो मैंने काफ़ी रिलेट किया, काफ़ी कनेक्ट कनेक्शन बिल्ड कराया।
जी जी जी। हाँ, बहुत अच्छा उन्होंने, हाँ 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 हाँ, बिल्कुल ऐसे है।
डायरेक्टर डायरेक्टर को बहुत ज़्यादा सल्यूट जाता है कि उन्होंने उस इमोशन को रिफ्लेक्ट कराया हमारे अंदर।
हाँ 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 हाँ, बिल्कुल ऐसे ही,
और यही एक अच्छे ड्रामे की खूबी होती है कि जब आप इमोशंस के साथ कनेक्ट कर जाएं।
बिल्कुल ऐसे। हाँ हाँ,
बाकी एक्टिंग तो मैं कहूँगा महमूद असलम की तो सबसे अच्छी थी, सबसे अच्छी थी।
ग्रेट, बेस्ट। हाँ
और अभी देखते हैं let's see अभी एहसन खान का प्लॉट किधर आगे जाता है।
हाँ।
बाकी बहुत सारी बातें आप कर गए
बाकी आप मेरी बात सुने ना, उनका भी उन्होंने कुछ नहीं दिखाया, शान वाले प्लॉट का भी कुछ नहीं दिखाया दोनों एपिसोड।
जी वो प्लीज़ अभी फ़िलहाल तो दिखाएं ना, क्योंकि वो जब भी आता है तो मेरे लिए वो थोड़ा इरिटेटिंग है।
अभी अगले एपिसोड में वो कह रहा है कि उसकी बीवी वापस आ रही है, तो let's see वो क्या होता है।
चलें अब आगे चलें, फिर चलते हैं जी।
हाँ आगे चलते हैं हम।
ये था Fraud के दो मेगा मेगा दो डबल एपिसोड।
डबल एपिसोड्स। हाँ
तो अब नेक्स्ट ड्रामा सीरीज की तरफ जिसका नाम है दुश्मन। जी मो दुश्मन
दुश्मन दुश्मन दुश्मन दुश्मन दुश्मन मुझे बहुत पसंद है। मेरा आ, मेरे ख्याल में इस इस वीक में जितने भी ड्रामे आए हैं उनमें मेरे ख्याल में दुश्मन की एपिसोड और हब्स की एपिसोड सबसे अच्छी थी, बाकी तो सारे ड्रामे फारिग ही थे।
हो लगे
तो दुश्मन में काफ़ी कुछ हुआ है और उसमें तारीफ तारीफ़ियात के कलिमात मैं अदा करना चाहूँगा।
तारीफियात वर्ड होता है,
तारीफ़ जो भी है, हाँ तारीफ़ के कलिमात अदा करना चाहूँगा सारी कास्ट के लिए, डायरेक्टर के लिए और राइटर के लिए।
अच्छा हम्म जी।
खैर आपने देखा वो जो आई हैं सोहनी, वो कौन है?
कौन है मुझे नहीं आइडिया।
वो फिरोज़ा हैं, मतीरा की बहन, रोज़ मोहम्मद, और उनका ये पहला प्रोजेक्ट एक्टिंग का।
मथीरा हमारी, अच्छा अच्छा हमारे हमारी जो एक्ट्रेस है जी जी, वो कंपैरेटिवली मथीरा तो बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहे हैं।
मतीरा, जी जी मतीरा, मतीरा की बहन है वो। हाँ हाँ फिरोज़ा उनका नाम है। तो अच्छा कर रही है कैरेक्टर, बहुत अच्छा। हाँ जी बहुत अच्छी एक्टिंग कर रही है। मैं खुद ही इंप्रेस हुआ, मैंने कहा मैं कास्ट को देखूँ तो सही ज़रा, तो एकदम आया फिरोज़ा मोहम्मद, तो मतीरा का भी नाम मतीरा मोहम्मद है ना, तो मैंने कहा कनेक्शन बनता है। मैंने जाके देखा, मैंने कहा ये तो मतीरा की बहन है और बहुत अच्छी एक्टिंग कर रही है।
नहीं तो ये वाला हिसाब तो नहीं था कि आमना शरीफ वो जो कशिश होती थी वो बाबरा शरीफ की बेटी है?
<laughs> बाबरा शरीफ की बेटी है। नहीं नहीं मैंने ऐसा नहीं सोचा, लेकिन हाँ हाँ ऐसी बहुत सारी बातें होती है और मेरे ज़हन से निकल गई वैसे इस तरह की, और बहुत सारी बहुत सारी मिथ्स होती है।
नहीं तो आपने ऐसा तो नहीं सोचा? ऐसी बहुत सारी बातें होती है। हाँ ऐसी बहुत सारी है ना, फलानी फलानी आपस में बहनें हैं।
हाँ फलाना चोपड़ा और फलाना चोपड़ा बहन भाई हैं, ठीक है, तो इस तरह का होता था।
हाँ ये हम बहुत कम करते थे।
करिश्मा कपूर और करीना कपूर बहन, खैर वो तो है ही।
वो तो है। फजूल मजाक मेरे साथ मत करो।
अच्छा खैर वापस आते ड्रामे की तरफ, तो ड्रामा की स्टोरी जो है वो काफ़ी हद तक आगे नहीं भी बढ़ी और बढ़ी भी है।
याद आ गया एक बोल लूं, भूमिका चावला और जूही चावला बहनें हैं।
हाँ बोले बोले। हाँ ऐसे ही है।
अच्छा खैर चले आगे। हाँ।
तो रानी की शामत आने वाली है इंशाल्लाह। मैं चाहता हूँ कि रानी को ऐसी सज़ा मिले कि वो इस तरह की गद्दारी दोबारा अपनी ज़िंदगी में ना करे।
जी
वो तो भाग गई है घर से, लेकिन उसका भागना महंगा पड़ा है, बेचारा नौकर भी मर गया हमारा, दुख हुआ है मुझे। लेकिन फिर से मैं कहूँगा कि नाइला जाफरी के ऊपर जिस सिंगर की आवाज़ है प्लीज़ उसको चेंज कर दे, वो वो बिल्कुल भी सूट नहीं करती है।
यार आप मेरी सारी बातें ही उठा के बोलने लग जाते हैं, आपको तो शर्म आती है कोई?
मैं आपका मोबाइल नहीं चेक करता कि अरसलान ने क्या क्या लिखा हुआ है नोट्स में, मेरी कॉपी पे लिखा हुआ है।
बहुत अच्छी बात होती है कि जब आप होस्ट कर रहे होते हैं मेरे पास सारा मार्जिन होता है बोलने वाला।
<laughs> देख ले फिर तो प्लीज़ वो उसको चेंज कर दें टीम, आप आप पे आप पे बड़ा एहसान, आपका बड़ा एहसान होगा हमारे पर।
चले खैर बोले मोल का कोरमा। जी
और वो अंधे वाले अंकल को किस तरह ड्रामे से निकाल दें, वो तो मुझे क्रिंज फेस्ट ही लगता है अब। बाकी सारा कुछ ड्रामे में बड़ा अच्छा जा रहा है, मुझे बहुत पसंद है।
अब देखो जो हमारी सस्सी है, हमारी बहन, वो अपने असल घर, अपने शोहर के घर में जाके शिफ्ट हो गई हैं। अब वहाँ पे माई लाली आके क्या बवाल करेंगी या वहाँ पे हमारी जो मलकानी बीबी है वो आके क्या बवाल करेंगी, वो हम इंशाल्लाह अगली एपिसोड में देखेंगे। इस एपिसोड में जो कुछ हुआ मुझे बहुत पसंद आया और चलते हैं इसी के साथ एक के बाद की तरफ।
<laughs> एक बस की तरफ। सो, uh, दुश्मन दुश्मन जो ड्रामा है, uh, जो चीज़ें मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगती हैं, आप कोशिश किया करें ये ड्रामा मोबाइल पे ना देखें। uh, हाँ, हमेशा कोशिश करें कि इसको बड़ी स्क्रीन पे देखें, क्योंकि इस ड्रामे का जो बड़ी स्क्रीन का मज़ा है वो मोबाइल में सारा जो है वो ख़राब हो जाता है, क्योंकि जिस तरह का ये शॉट हुआ हुआ है।
अच्छा, बड़ी स्क्रीन पे देखें, हाँ। हम्म
I specifically want to mention वो सीन जब uh, रानी भाग रही होती है और पीछे उसके कुत्ते लगे हुए होते हैं, वो सीन आपने बड़ी स्क्रीन पे देखना है।
वो किसी
वो फिल्म का सीन लग रहा था।
मूवी का सीन लगता है। हाँ
uh, मुझे वो सीन देख के याद आया, रामलीला में एक सीन होता है कि वो जब उसकी भाभी भाग रही होती है और उसके पीछे बंदे लगे हुए होते हैं और वो घड़ा ऐसे वो होता है, थोड़ी थोड़ी वो वाली वाइब थी, फिल्मी वाइब है इस ड्रामे की काफ़ी, और डायरेक्शन तो बहुत ही अच्छी है।
हाँ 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 हम्म फिल्मी वाइब है, डायरेक्शन बहुत अच्छी है। हाँ हाँ
इसके अलावा स्टोरी मूव हुई है, आ, थोड़ी सी मूव हुई है कि उन्होंने सस्सी को घर से निकाल दिया और सस्सी जा बसी हैं उस घर में।
थोड़ी सी लिटिल बिट। हाँ हाँ
लेकिन प्रॉब्लम इज़, एक तो मुझे समझ नहीं आती कि दुश्मन की दुश्मनी का लेवल क्या है।
हम्म
अगर मैं दुश्मन हूँ तो मैं तो ऐसी जगहों पे बंदा और नज़रें रखे जिस घर में कत्ल हुआ है, ठीक है, उसी घर में उसको रहने ठहर ठहरने के लिए भी भेज दिया गया है सस्सी को, कुछ समझ नहीं आ रही।
हाँ। हाँ बेवकूफ़ी है ना। हम्म
आ, आ, और इसके
एक और मेरा सवाल था, रानी भाग कैसे गई? जब भी माई लाली किसी चीज़ का हुक्म देती है वो सारे गार्ड्स को बताती है कि इस बंदे को हवेली से बाहर ना निकलने दो, जैसे जैन के बारे में था, जैसे सच्ची के बारे में था।
जी,
तो रानी का तुम्हें पता है कि उसको हर चीज़ का पता चल गया, उसको तुमने कैसे घर से बाहर निकलने दिया?
और ऊपर से थोड़े से फ्लॉज ये हैं कि देखिए, जब आप किसी रानी का कोई हुक्म नहीं माना जाता तो उसकी सज़ा सिर्फ मौत है, लेकिन <laughs> उसके बावजूद सभी उसकी जो है वो करते हैं, हाँ लाली, सॉरी हमने रानी बोले, माई लाली, बट
तो फ्लॉज है ना। हाँ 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 सभी उसकी हुक्म दवल्ली करते हैं। हाँ माई लाली, माई लाली, माई लाली। खैर जैन ने पैंट कोट चेंज करके शलवार कमीज पहन ली है माशाल्लाह से।
शलवार कमीज पे आ गए जी। <laughs> माशाअल्लाह।
हाँ मेरी बात मानी आपने जैन, आपका बहुत शुक्रिया।
अच्छा खैर खैर उन्होंने आपकी बात नहीं मानी, उनके सीन आगे चल गए होंगे।
चलो चलो ओके।
अच्छा खैर इसके अलावा और क्या है यार, मुझे ना वार्डरोब बड़ा अच्छा लग रहा है इस ड्रामे का, वार्डरोब
हाँ सबके सबके कपड़े ना करेक्टर रेलेवेंट है।
जी। और प्लीज़ नाइला जाफरी की आवाज़ चेंज कर लें, आपने इतना पैसा लगाया शूटिंग के ऊपर, production के ऊपर, आप एक कोई अच्छी सिंगर ही हायर कर लें।
हाँ हाँ वो कोई बच्ची कोई बच्ची छोटी सी गा रही करम मांगता हूँ अता, आवाज़ की पिच इस तरह की है, करम मांगता हूँ, इस तरह से।
ये तो नहीं था, नहीं आप थोड़ी, आप थोड़ा भारी गा रहे हैं, कितने बुरे लगे हो।
अच्छा खैर कंटिन्यू करें।
अच्छा खैर, मेरा स्पेशल मैं इधर एक चीज़
फंस गए अल्फाज अरसलान के मुंह में।
मैं इधर मेंशन करना चाहूँगा कि जो इस ड्रामे के production वाले हैं मॉन्ट ब्लैंक, उनका मुझे स्पेसिफिकली मैसेज भी आया और उन्होंने काफ़ी पसंद किया हमारे रिव्यू को।
जी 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 धन्यवाद,
हाँ, और उन्होंने काफ़ी कहा कि आपका रिव्यू जो है बड़ा रेलेवेंट होता है।
thank you.
Second, उन्होंने एक और चीज़ कही कि जो हमारी आवाम तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है, जिसकी वजह से मैंने कहा कि ये ड्रामा मोबाइल पे देखना इस ड्रामे के साथ नाइंसाफ़ी है।
जी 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 हाँ हाँ बड़ी स्क्रीन पे ज़्यादा देखें, हाँ हाँ
उन्होंने कहा कि ये जो ड्रामा जिन लेंसेज पे शूट हुआ है वो इस टाइम इस टाइम पाकिस्तान के सबसे प्राइम लेंसेज हैं, और वो जो लेंसेज हैं उसी लेंसेज पे रिसेंट बॉलीवुड की मूवी, बॉलीवुड नहीं कहेंगे उसे, उधर का क्या होता है, हाँ पैन सिनेमा, पैन सिनेमा बोलते हैं, उनकी मूवी आई थी आर आर आर, वो उस सिनेमा पे, उस लेंसेज पे शॉट हुई है, ठीक है।
हम्म हम्म नज़र भी आता है। तमिल तेलुगु, तमिल तेलुगु, टॉलीवुड, अच्छा चलो पैन सिनेमा करो, हाँ हाँ ज़बर नज़र आता है वैसे, बहुत खूबसूरत।
सेकेंडली उन्होंने कहा कि इस फिल्म इस ड्रामे का फॉर्मेट वो है जो फिल्मों का फॉर्मेट होता है और वो नेटफ्लिक्स के लिए बहुत मौजू है।
हाँ बिल्कुल, नो डाउट, जी बिल्कुल ऐसे
इसलिए कभी आपने नोट किया हो कि ए आर वाई और हम टीवी के ड्रामे दो दिन बाद जाके सबटाइटल्स आते हैं, जबकि इस ड्रामे के सबटाइटल्स उसी उसी वक्त आ जाते हैं।
हाँ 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 साथ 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 आ रहे होते हैं सब टाइटल, बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे।
आपने रियलाइज़ किया ये? सो, यानी कि production पे नो डाउट पैसा लगा है।
हाँ
लेकिन आज इस दफ़ा हम एक छोटा सा कहना, मेरा एक गिला है दुश्मन से, दुश्मन कहीं ना कहीं फंस गया है।
जी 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 जी
जिस वक्त से सस्सी उस घर से निकल के आई हैं तो दुश्मन की स्टोरी थोड़ी, अब चूँकि ड्रामा के एपिसोड्स भी पूरे करने हैं तो फिर कुछ ना कुछ तो ऐड करना है।
हाँ स्टोरी मूव नहीं हुई। हाँ जी
बट जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है, जिसका माई लाली कहती है ना, बिलिया, वो मुझे बड़ा पसंद है।
हाँ हाँ बिलिया, हाँ
<laughs> इस बार भी उन्होंने कहा बिलिया आ, कुत्ते खाएंगे।
बिलिया इसके गोश्त को सारी रात कुत्तों खा खाए।
हाँ चलो खैर that's it.
हाँ हाँ
तो चलते हैं जी नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ, जिसका नाम है badshah begum. जी badshah begum,
badshah begum यार पता नहीं क्यों डी ट्रैक हो गया है। मैंने मैंने मजाक मजाक में कह दिया था कि Badshah Begum गेम ऑफ थ्रोन्स है, उन्होंने सच समझ लिया है।
हाँ
<laughs> उन्होंने सच समझ लिया है कि ये वाकई गेम ऑफ थ्रोन्स है, भाई ये गेम ऑफ थ्रोन्स नहीं है, आप हमें इतने बड़े बड़े ट्विस्ट ना दे। मुझे बड़ा वो शौक लगा कि जब जेब लेके आया उसको गुलनार को पूरी शादी के मंडप के अंदर और जाके <laughs> कहता है कि ये शादी नहीं हो सकती। मुझे बड़ा बॉलीवुड सीन लगा कि पहले इंसाफ दिया जाए।
जी नहीं, पहले एक और इंसाफ दिया जाए।
जी कौन सा?
पीरापुर जहाँ लाइट नहीं आती, जहाँ इंटरनेट नहीं आता, वहाँ पे इतना खूबसूरत शादी हॉल कहाँ से आया?
हाँ हाँ पीरा पूरा है, पीरों के लिए तो कुछ भी हो सकता है।
शादी हॉल बना लो।
अब पीरों के लिए कुछ भी हो सकता है, उन्होंने जनरेटर मंगवा लिए होंगे, तुम्हें क्या है?
<laughs> नहीं, लेकिन शादी हॉल बनवा भी लिया होगा।
<laughs> पीरापुर है। <laughs> पीरापुर एक इमेजिनरी वर्ड है भाइयों और बहनों और दोस्तों और मित्रों, तो उसमें कुछ भी हो सकता है, तो
अच्छा चलो ठीक है। हाँ जैसे कहा जाता जिंदाबाद, जिन जिन लोगों ने देख लिया उसमें कुछ भी हो सकता है।
<laughs> उसमें कुछ भी हो सकता है।
चलो खैर
तो भाई ना करो ना इस तरह की ज्यादतियाँ। मैं मेरा अरसलान भला क्या मसला है, जिस भी ड्रामे में जिस भी फिल्म में गलत फहमी आ जाए ना, वो मेरे दिल से उतर जाता है।
यस भी
अब इन्होंने गलत फहमी डाली कि जी गुलनार का जो चीर हरण किया है वो <laughs> सॉरी शाहमीर ने किया है। गलत बात है यार, तो चीर चीर हरण कहते हैं तो नहीं यार, मैं प्रभावित नहीं लगा, वो नहीं लगा, मतलब मानने वाला नहीं लगा।
शर्म करो थोड़ी, चीरहरण कहते हैं
badshah begum के लेवल से ये मैच नहीं किया।
जी।
आप किसी और तरीके से कह सकते थे, आप ये कह सकते थे कि जी आप पहले जो है वो लड़की को इंसाफ दिलाएं, फिर उसके बाद मैं आपको शादी करने दूंगा। तुमने दूल्हे के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया।
हम्म
और मेरी बात सुनो, तुम जुलेखा से शादी करके तुम कर क्या लोगे, क्या कर लो, क्या उखाड़ लोगे तुम,
एक्चुअली उससे शादी करके तो आ, उसकी बेट
क्या कौन सा मकसद हासिल करेगा वो? पीर तो वो शामीर ही है, ठीक है।
हाँ
खलीफा नवाज की बेटी से शादी करके ज़ेब को क्या फ़ायदा होगा?
हाँ ओके I have नहीं नहीं मुझे बस पता है।
अच्छा
हुआ ये था कि बेसिकली पीर बनने के लिए सिर्फ आपने गद्दी ट्रांसफ़र नहीं करनी, आ, उसके लिए वो तीन चार कबीले हैं जिसमें खलीफा नवाज़ है, उनकी भी कोई एक कंसेंट होती है।
जी, हम्म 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 खलीफा नवाज है, अच्छा
सो जब ये इनको अपनी पार्टी में ले आएगा तो उन
हम्म उनके क्लैन में खलीफा नवाज आ जाएगा तो हम्म अच्छा
खलीफा नवाज खलीफा नवाज़ उनके क्लैन में आ जाएगा और फिर वो कन्विंस करेगा कि जो ये वाला बंदा है ये प्रॉपर पीर नहीं है।
ओए गेम ऑफ थ्रोन्स, हम्म बताया था, नहीं देखा मैंने, वो नोट नहीं किया, शायद कहा होगा।
ये उन्होंने इस चीज़ को उन्होंने कहा था, लेकिन उन्होंने कहा था हाँ
तो जुलेखा पे मुझे बहुत तरस आ रहा है। जुलेखा बच्ची, I wish मेरे बस में होता तो मैं तुम्हारी शादी ज़रूर करवा देता शामीर से, लेकिन अब तो तेरी शादी उसी से ही होगी,
शाहजेब से।
ज़ेब से ही होगी, सारी बात है। अब उसने हालात इस तरह की कर दिया, अब तो badshah begum बेचारी बे, मुझे समझ नहीं आती badshah begum बेगम क्यों इतनी बेबस है, वो क्यों नहीं स्टैंड ले सकती? शायद उसको नई नई गद्दी मिली है उस वजह से। भाई वो माई माई, माई लाली कह रहा हूँ, वो जो थी हमारी हाकिम भी, वो तो खड़े खड़े बंदे को उड़वा देती थी। तो तुम किस चीज़ की badshah begum हो जब तुम कुछ कर ही नहीं सकती हो? तो तो
अच्छा badshah begum को सबसे पहले चाहिए वो गुलनार को गल, गला काट दे उसका।
गुलनार की तो जुबान, गला, जुबान, गुलनार का तो सब कुछ काट दे। <laughs> जितनी उसने बेगैरतियां की है।
ये आज बहुत ही अनसेंसर्ड शो हो रहा है
सॉरी, क्यों कर रही हो तुम? तुम्हारा दिमाग खराब है। मतलब अपने अपने बॉयफ्रेंड तारा की जिंदगी बचाने के लिए तुम और कितनी जिंदगियां बर्बाद करोगी?
जी।
पहले तुम हाकिम भी की जिंदगी ऑलमोस्ट बर्बाद कर चुकी थी, बेचारी दरबारों में जाके धक्के खा रही थी, वो चलो वापस आ गई है। तो अब तुम अब क्या चाहती हो बहन, मुझे बता दो। गुलनार, तुमने तो वाकई तख्ता उलट दिया है। तो गुलनार, तुम्हें कोई इंसाफ नहीं मिलेगा, तुम इंसाफ डिजर्व भी नहीं करती हो।
जी
बाकी मैंने क्या क्या लिखा हुआ है, गुलनार की चुप, जुलेखा का करेक्टर, हाँ जुलेखा मुझे बड़ी पसंद है।
जी बस that's it. बहुत कुछ लिखा। हाँ जुलैफा वैसे तैयार होके दुल्हन बन के बहुत प्यारी लग रही।
हाँ वो मुराद को देखा तुमने कैसे उसने पलटा पलटा है? हाँ जी, इंसाफ मिलना चाहिए, इंसाफ मिलना चाहिए।
मुराद पे तो मुझे बहुत गुस्सा है।
अगर सचमुच का इंसाफ मिलेगा तो बेटा तुझे फांसी लगेगी।
हाँ that's it.
इतना तो आया। एक और मैंने सबसे ऊपर वाला सबसे बड़ा पॉइंट तो मेरा रह गया कि ये मुरा मुरा मुरीदी की रस्म क्या होती है भाई?
अच्छा ये मुरीदी वाली रस्म मुझे भी बड़ी
हाँ बड़ा इंट्रीग किया मुझे उसने और मुझे बड़ा मतलब आप badshah begum में कुछ भी कर सकते हो बताए बगैर पूछे बगैर।
badshah begum भी फुल है चर्च का सिगरेट लगा के बैठी हुई थी।
आपने हाँ, आपने इतनी क्रिएटिव लिबर्टी हमसे ले ली है कि आप अब कुछ भी कर लोगे इस ड्रामे में। मैं मुरीदी में आना चाहता हूँ badshah begum की, और साथ वो बकवासें कर रही है। रोशन आरा सौ लोग बैठे हुए हैं और कह रही है बख्तियार सिर्फ मेरा है, तुम बख्तियार के साथ कुछ भी नहीं कर सकती।
हाँ और वो वाली भौंकी जा रही है।
तो मतलब
पीरापुर के लोग जो बहरे भी हैं
बहरे भी हैं शायद, वो पर्दा लगा हुआ मेरे ख्याल में, वो साउंड प्रूफ भी है, ठीक है, तो हो सकता है इस तरह का कोई सिस्टम badshah begum में चलता हो।
जी,
खैर मेरी तरफ से इतना ही, हाँ फैंटेसी है।
फैंटेसी है ना, कुछ भी ऐसी।
<laughs> बताइए आप।
Now I feel like Badshah Begum भी बोरिंग होता जा रहा है। ये मुझे ये आखिरी जो साजिश है ना ये समझ नहीं आई और मुझे पसंद भी नहीं आई।
हाँ यार, हाँ बहुत बुरी थी, इरेलीवेंट थी ना।
ठीक है, ये साजिश ऐसी थी कि जिसकी ज़रूरत नहीं थी।
हाँ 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 हाँ
आ, कुछ और भी किया जा सकता था।
हाँ
कुछ मतलब आप शाहजेब को वो कर सकते थे कि अब उसको बहन के खिलाफ कर देते।
हाँ। अब इतना कुछ ही चल रहा है आपके ड्रामे के अंदर, इतनी चालबाजियां चल रही हैं, तो भाई रोशन आरा जाके जेब के कान में कोई फिर से कोई कानाफूसी कर देती, कुछ हो जाता।
लेकिन मुझे एक और चीज़ समझ नहीं आती, जो हाकिम भी है वो शाहजेब के साथ क्यों नहीं है?
हम्म वो मुराद के साथ जो है, उनको लगता है मुराद जो है वो कमज़ोर कड़ी है, तो उसको उसके ऊपर चढ़ के तो मैं अपने आप को ज़्यादा शायद अपनी बातें मनवा सकूंगी। अब तो खैर वो badshah begum से भी अपनी बातें मनवा रही है।
जिस स्टिल उसके अंदर एक कीना सा मुझे फील होता है, ठीक है।
हाँ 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 है उसके अंदर।
और इसके अलावा मुझे वैसे इस दफ़ा badshah begum पसंद नहीं आया।
नहीं, इस दफ़ा मुझे भी अरसलान वाकई लोग सच कहते हैं कि कुछ ज़्यादा ही है, there is something too much.
अब अब बहुत कुछ हो गया है, मतलब
हाँ पिछली एपिसोड तक मुझे बहुत मज़ा आ रहा था, लेकिन ये एपिसोड कुछ चवलियाँ बजी हैं।
मुझे भी मुझे ये जो ये मुरीदी की रस्म आ, मुझे समझ नहीं आई।
हाँ और वो शादी के ऊपर जो तमाशा लगा है और जो गुलनार ने किया है और जो जेब ने दिया है, ये सारा कुछ जो है ना वो मानने अंदर नहीं आता।
हाँ हाँ एग्जैक्टली यही प्रॉब्लम है, मतलब लाइक
हाँ हाँ कन्विंसिंग नहीं है। बाकी सारा ड्रामा कन्विंसिंग था लास्ट एपिसोड तक, ये कन्विंसिंग नहीं है।
हाँ और जो है रोशन आरा उसकी उसको कोई नोट ही नहीं कर रहा।
बदतमीजियाँ कर रही है, सारा कुछ कर रही है।
हाँ हाँ तो मुझे अब इस दफ़ा इतराज़ है, मुझे badshah begum इस वीक पसंद नहीं आया।
हाँ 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 चलो खैर
So let's move to the next drama.
जी
So अब badshah begum को लगाते हैं फुल स्टॉप का ठप्पा इन मून्स लैंग्वेज और चलते हैं हब्स की तरफ।
ठप्पा जी। जाने ना
जी मून, हब्स।
बुनती फिरूं ख्वाबों की मैं माला। तो हब्स ड्रामा मेरा फेवरेट है। आजकल के जितने भी ड्रामे चल रहे हैं, एक, एक ना फ्रेश ब्रीज ऑफ एयर आती है।
ओए होए,
कितनी प्यारी अंग्रेजी बोली है मैंने, thank you. तो एक ना ताज़ा हवा का झोंका है हमारे लिए हब्स जो है, एक डिफरेंट स्टोरी है और उसकी ट्रीटमेंट बड़ी डिफरेंट है जो कि मुझे बड़ी पसंद है। इस दफ़ा एपिसोड में कोई इतना ख़ास हुआ नहीं है, आप प्लीज़ मेरी बात पे बिलीव ना रखें, स्टोरी स्लो हुई है।
फिर मेरी बात चोरी कर ली। बकवास मत करो, मैं कर लेता हूँ।
तो अरसलान पहले आप कर लें। हाँ करें।
मैंने इस इंसान के साथ डिस्कस किया, मैंने कहा हाँ बस कैसे लगा तुम्हें, बकवास ना करना, झूठ मत बोलना कैमरे के ऊपर।
अच्छा ओके ओके ओके।
मैंने इस इंसान से आके डिस्कस किया, मैंने कहा मोन आपको इस वीक हब्स कैसा लगा? बहुत अच्छा लगा, ये हो गया वो हो गया। मैंने इसे कहा ज़रा एक मिनट चुप करके बैठो, मुझे बताओ कितनी कूल स्टोरी मूव हुई है, बड़ा कुछ क्या हुआ,
बड़ा कुछ हुआ है यार। यार mother mother daughter mother son के बीच इतना कुछ हुआ है।
क्या हुआ है वो क्या पिछले दस एपिसोड से नहीं हो रहा?
बासित उसने कहा कि मैं तुमने वो उसने कहा है कि तुम उसने माँ का है पहली मम्मा का है उसको फिरोज़ खान ने।
हम्म
हाँ मम्मा आके दुल्हन के पास बैठ, पता नहीं मम्मा पता नहीं क्या कर ले।
अच्छा ठीक है,
हाँ तो उसने पहली बार उसको माँ तो तस्लीम किया है ना, ये थोड़ी बात है।
ये एक बड़ी बात है।
हाँ इसके अलावा मैंने एक चीज़ और एक्सप्लोर की है अरसलान साहब।
अच्छा इसके अलावा क्या कि शादियों पे चाइनीज मंगा लें?
नहीं, इसके जोया जो है, जो इनकी छोटी बहन का करेक्टर करे, वो कौन है भला?
हाँ कौन है?
वो एक बहुत फेमस टिकटॉकर है, जेनिस नाम है उनका, और मैं उनका बहुत बड़ा टिकटॉक का फ़ैन हूँ।
हाँ
मैंने कहा ये इनको मैंने कहीं देखा है, कहीं देखा है कि देखा, मैंने कहा जरा काश में जाके देखो, तो मैंने कहा वाह जेनिस टीसा यहाँ पे, तो मैं तो बड़ा खुश हुआ।
टिकटॉक्स टिकटॉकर है वो,
टिकटॉकर है और पहला टिकटॉकर है जो मुझे पसंद आया है, इसलिए तालियां उनके लिए।
एज अ टिकटॉकर तो वो बहुत अच्छी एक्टिंग कर रही हैं,
जी वही तो मैं कह रहा हूँ ना, वो बहुत अच्छी एक्टिंग, कितनी नेचुरल उनकी एक्टिंग है, तो वो बड़ा अच्छा करेक्टर है और उसको लिखा बड़ा अच्छे तरीके से गया और उसको एक्ट बड़े अच्छे तरीके से किया है उन्होंने, एग्जीक्यूशन बहुत खूबसूरत है।
एग्जीक्यूशन उसकी बहुत अच्छी है।
तो मैं आपको जेनिस, जेनिस पता नहीं क्या नाम था, ठहरो, हाँ जेनिस, जेनिस मैं आपको अस्सलाम वालेकुम पेश करता हूँ और मैं आपको कहता हूँ कि आप प्लीज़ ड्रामों में आए ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छी एक्टिंग करें। <laughs> आपके टिकटॉक मुझे बहुत पसंद है।
अस्सलाम वालेकुम पेश करता हूँ, समझ नहीं आई मुझे, लेकिन चलो it's okay. जी जी
हाँ तो उसके अलावा आप बताएं, मैं आपको बताऊँ क्या क्या हुआ है, और भी बड़ा कुछ हुआ है।
और क्या हुआ है? आ,
और उसको पता चल गया दानिया अनवर को, जो बानो है, कि मेरी माँ ने जो है वो उसका सौदा किया है आयशा का पचहत्तर लाख रुपए में। हम्म
हाँ ये भी है वैसे बात तो है।
ये भी है, देखिए ना मैंने कन्विंस किया ना आपको। <laughs>
<laughs> अच्छा खैर I like, मुझे अच्छा लगता है, लेकिन मुझे इस वीक थोड़े स्टोरी स्लो लगी है।
हाँ स्लो तो थी
बॉबी का करेक्टर इस वीक कुछ ज़्यादा ही दिखाया गया।
बॉबी फुप्पो।
बॉबी पुप्पो बड़ा अच्छा मेकअप करती हैं, फाउंडेशन का मुझे ज़्यादा वाइट लगा दिया उन्होंने।
हाँ हाँ
अच्छा मुझे नेक इस एपिसोड की बजाय जो नेक्स्ट एपिसोड है ना वो ज़्यादा वो इंट्रीग कर रही है,
ज़्यादा इंट्रीग कर रही है आपको, क्योंकि उसका जो टीजर का आखिरी सीन है ना वो बड़ा एक हाँ कि ये आपके लिए डिवोर्स है
डिवोर्स पेपर्स वाला। लेकिन the thing is कि अगर कोई एक ड्रामा इस टाइम अच्छी पेस पे जा रहा है और अच्छी एक्टिंग और अच्छी एक थोड़ा डिफरेंट सा है,
उसका ना मेरे ख्याल में अरसलान टीम नहीं है। देखिए मुसद्दिक मलिक का भी मेरे ख्याल में एज अ डायरेक्टर पहला ड्रामा है और आलिया मखदूम का भी ये एज अ राइटर पहला ड्रामा है, तो ट्रीटमेंट भी नहीं है और स्टोरी भी नहीं, एग्जीक्यूशन भी नहीं है, मतलब एग्जीक्यूशन नहीं है।
स्टोरी तो नहीं नहीं है,
तो it it's it's like कि आपको हाँ हाँ
execution नहीं है, करेक्टर्स थोड़े मज़े के हैं। मुझे what I feel कि हम हब से क्यों इतना जल्दी कनेक्ट करते हैं, करेक्टर्स बहुत मज़े के हैं।
हाँ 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 आप बासित को देख लें, आप सादिया को देख लें, आप आयशा को देख लें, आप जोया को देख लें, आप बानो को देख लें, आप कुदसिया को देख लें, आप बोबी फुप्पो को देख लें।
आप आयशा जी, लेकिन एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, कि इरसा बहुत खूबसूरत जी बहुत खूबसूरत काफ कहती हैं कैंची वाला।
जी हाँ सादिया, हाँ काफ, हाँ
हाँ ये वो लोग क्या कहेंगे, हम उनकी उनकी काबिल नहीं।
काबिल नहीं है, काबिल।
मैंने वो चार दफ़ा पीछे करके देखा, वो बहुत खूबसूरत काफ कैंची वाला कहती हैं।
अच्छा जी
और एक और जगह भी उन्होंने आ, ये तरीका, हाँ वो भी बोला उन्होंने, बड़ा प्यारा मुझे लगा।
हाँ तरीका।
खैर इसके अलावा
अच्छा एक और बात मैंने देखी कि भाई ये ऑफिस में जब आयशा की और बासित की डिस्कशन हो रही है, पीछे पूरा ऑफिस देख रहा है, वो जवाद और हीना, वो जो फसादी हैं दोनों, वो दोनों आपस में डिस्कस कर रहे हैं, ये ये कर लेंगे, ये वो कर लेंगे, दोनों कंप्यूटर बंद थे।
जी।
भाई तुम ऑफिस का काम करो पहले, बाद में तुम उसकी चुगलियां कर लो, दोनों कंप्यूटर बंद पड़े हुए हैं, पता नहीं कौन सा पेपर वर्क कर रहे थे।
पे, पेपर वर्क कर रहे होंगे,
आजकल तो पेपरलेस दौर है। हाँ पेपरलेस,
पेपरलेस तो। अच्छा खैर अब मज़ा आएगा जब जो है दोनों बहनें एक घर में होंगी और सीन्स होंगे।
हाँ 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 हाँ
खैर चलते हैं, लगा दें ठप्पा।
हाँ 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 हाँ।
चले जी, इस पे लगता है इस पे फुल स्टॉप का ठप्पा। चलते हैं नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ जिसका नाम है Chauraha.
देखो अरसलान, इस दफ़ा तीन चार ड्रामों में जो है ना वो मायूस किया है, उनमें से एक Chauraha भी है।
जी
Chauraha ने मुझे बहुत मायूस किया है, दो एपिसोड में कुछ नहीं हुआ, लेकिन प्रभावित कुछ नहीं हुआ,
नहीं हुआ बहुत कुछ है, इम्पैक्ट नहीं आया।
इम्पैक्टफुल नहीं था। देखो आपने आ,
ये देखिए ये है डिफरेंस। आप Fraud में कुछ नहीं हुआ, मतलब हुआ बहुत कुछ है, बहुत कुछ है, बहुत कुछ है, लेकिन ये है कि आप करेक्टर्स के साथ फील करने लग जाते हैं, आप सबा का दर्द समझने लग जाते हैं।
हाँ हुआ तो इसमें भी बहुत कुछ है। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है।
बट इन Chauraha आपको कोई एक सॉफ्ट कॉर्नर नहीं आ रहा, जोया के नहीं हो रहा।
जोया के साथ आपको हमदर्दी नहीं हो रही, बिल्कुल
सेकंड आपको जो है जो उसके अंदर, हालांकि जो है मिकाल ज़ुल्फ़िकार बहुत अच्छी एक्टिंग कर रहे हैं, लेकिन उनके अंदर इस टाइम जो चीज़ें चल रही हैं, वो जो एक उनके अंदर मला, मलामत है, वो आप कनेक्ट नहीं कर पा रहे।
जी हाँ हाँ नहीं करना पा रहे। ऊपर से दो एपिसोड्स ही आपने लगा दी उसको एहसास दिलाने में यार।
जी
आप हफ्ते में दो एपिसोड्स दे रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप दो एपिसोड्स में ही सब कुछ एक एपिसोड वाला डाल दें।
तो क्या हुआ फिर?
हुआ यही है कि उसकी पछतावे ही नहीं ख़त्म हो रहे हैं। कभी उसको आ, कहीं पे दरबार पे कोई लड़की रोती भी लगती हुई मिल जाती है कि तुम्हें पता चले तुम्हारी तुम्हारे साथ कभी ऐसा हो कि जो लड़कियां अगवा हो जाती हैं उनके साथ क्या होता है, उनकी ज़िंदगी में उसके घर वाले घर से निकाल देते हैं और वो उसकी ज़िंदगी तबाह हो जाती है और वो दरबारों पे आके रुल रही होती हैं। तो हाँ ठीक है, हो सकता है।
हाँ क्या चुप,
तो ऊपर से आपने अरसलान, आपको याद है आपने मेहंदी फिल्म देखी होगी रानी मुखर्जी की?
ये मेरी ससुराल है,
नहीं वो अच्छा सॉरी, राजा की आएगी बारात।
हाँ देखिए
राजा की आएगी बारात में क्या होता है, राजा उसका रेप कर लेता है, वो राजा से ही अदालत का फैसला, अदालत ये फैसला करती है कि जिस बंदे ने रेप किया है, जो जिस बंदे ने इसकी इज्जत लूटी वही इसको इज्जत वापस देगा और कोई नहीं इज्जत दे सकता।
कि इनकी शादी करा दो। जी जी
उसमें भी बाबा जी ने यही मिकाल को सोल्यूशन दिया कि तुमने जितनी लड़कियों को अगवा किया उन सबसे शादी कर लो।
चिल्ला मत चुड़ैल, ये वही फिल्म है ना।
<laughs> उनको हाँ, माला।
ये ऐड करा दो प्लीज, लिख लो अभी, लिख लो,
नहीं तो बाल पकड़ के घसीटते हुए लेके जाऊंगी।
चिल्ला मत चुड़ैल।
चिल्ला मत चुड़ैल, वरना बाल पकड़ के यहाँ से घसीटते हुए ले जाऊंगी।
अच्छा खैर इसके ये वही मूवी है ना?
हाँ वही है, यार मुझे समझ नहीं आती है कि आपके पास इस तरह के लोगों के लिए ये सोल्यूशन है।
वही है, दिव्या दत्ता होती है।
वो आके बाबा जी को कह रहा है बाबा जी मेरे से गलती हो गई, मैं लड़कियों को अगवा किया, मैंने उनकी ज़िंदगी बर्बाद की। बाबा जी कहते हैं उसको अपना लो।
कितनों को अपनाए?
भाई उसने एक लड़की को अगवा नहीं किया, उसने बीसियों लड़कियों को अगवा किया है। एक मर्द को एक टाइम में चार शादियों की इजाजत है, वो बीस शादियां कर ले। बाबा जी भी अजीब ही सोल्यूशन लेके आ गए उसके पास। तो मुझे तो ये सोल्यूशन बिल्कुल पसंद नहीं आया। मुझे वो फिल्म याद आ गई, राजा की आएगी बारात रानी मुखर्जी की, कि रेपिस्ट से लड़की की शादी कर दो। ये तो वही हिसाब हुआ ना, वो भी ऑलमोस्ट रेप कर ही चुके थे इसका।
जी।
ठीक है, तो बाकी
उनमें से कुछ बातें तुम ऐसे बगैर फिल्टर के कह जाते हो, कभी पकड़ी गई ना तो तुम्हारे ऊपर सबसे पहले डंडे पड़ेंगे अब आपकी तरफ से।
सॉरी, मैंने एक दफ़ा और एक लफ्ज़ यूज़ किया था, मुझे बाद में नीचे कमेंट भी आया, ये लफ्ज़ कभी ना यूज़ करिएगा।
हाँ चलो बोलो, क्या था? अच्छा मुझे नहीं पता क्या कह रहे हैं,
हाँ <clears throat> तो सलीम साहब की और शीरीन की भी शादी हो रही है, उसकी भी प्लानिंग चल रही है,
लेकिन उस पर मैंने कुछ बातें करनी है जी,
करनी है आपने। मैं वैसे उस शादी के हक़ में हूँ, मैं चाहता हूँ कि सलीम साहब और शीरीन शादी कर लें। आ, सलीम साहब जब कह रहे हैं, यकीन दिला यकीन दिला रहे हैं शीरीन को कि मैं ज़ोया को अपनी बेटी की तरह रखूँगा और मैं ज़ोया को कभी इस तरह का नहीं करूँगा, तो मुझे लगता है कि अब अब शीरीन को शीरीन को सोचना चाहिए कि <laughs> सलीम साहब से शादी कर ले, ये क्या चल रहा है मेरे ख़िलाफ़।
नहीं करूँगा। अच्छा खैर, तो हाँ,
तो ये हो गया। और जुनैद की बहन के साथ वही हो रहा है जो जुनैद करता रहा है लोगों के साथ, वो अगले एपिसोड में, वो अगली एपिसोड में देखेंगे, इस एपिसोड में बस यही हुआ है।
बस। अच्छा ठीक, अभी अगले एपिसोड में होगा, अभी नहीं हुआ। अच्छा ठीक है, अब मैं बताऊं।
बताएं। हाँ
अच्छा मुझे ये लगता है मुझे सिर्फ एक पॉइंट पे बात करनी है, बाकी सारी बातें हम कर चुके हैं।
जी जी,
जो शीरी और उन क्या नाम है, जुनैद साहब की शादी, सलीम साहब की शादी पे स्टिल शीरी सोचती हैं कि मोहल्ले वाले क्या कहेंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा।
जुनैद साहब, सलीम साहब, सलीम साहब। हम्म हम्म
नंबर वन मैडम आपसे मैंने पूछना है, आपके साथ मोहल्ले वालों ने आज तक किया ही क्या है?
हाँ
मुझे एक सवाल आ, आज आवाम से पूछना है। हम तुम पहले कर लो मेरी पूरी बातें, मेरा आवाम का सवाल रह गया।
यो वो कितनी चुड़ैल है
कौन चुड़ैल है बताओ? असद की माँ, ठीक है, वो है चुड़ैल, वो शुरू में ही हो गई थी, ठीक है, बोल लूँ मैं।
असद की माँ। चलो
मुझे आज आवाम से एक सवाल पूछना है। हम ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें इसलिए नहीं करते, ठीक है, लोग क्या कहेंगे।
लोग क्या कहेंगे।
अच्छा अब ये लोग क्या कहेंगे ऐसा टॉपिक है जिस पे हम बहुत शुमार बातें कर सकते हैं और कर, करने को आए तो रुकेंगे भी नहीं।
हाँ जी हाँ जी हाँ हाँ
लोग क्या कहेंगे तब मैटर करता होता है कि जब आप लोगों पे डिपेंडेंट ना हो।
हाँ
ठीक है, आ, आप ये देखें, आप आपको आप अकेली तीन औरतें तीन एक, एक घर में रहती हैं, आपको मोहल्ले वालों ने आप, आज तक कितना सपोर्ट किया है, और अगर आपको सपोर्ट इतना ज़्यादा किया, इवन आपकी बेटी का भी जो वाक़या हुआ और उस पर आपको मोहल्ले वालों की ही वजह से आपकी जो है नंद की जो है डेथ हो गई, तो स्टिल आप मोहल्ले वालों का ख्याल कर रहे हैं।
हाँ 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 हम्म हाँ जी हाँ हाँ देहांत हुआ। हाँ।
मतलब ये एक आवाम तक मैसेज जाना चाहिए कि आपने डिसीजंस लेते हुए जब हम अपने आप के अंदर ये लेके आते हैं ना, लो, लोग क्या कहेंगे, लोगों ने तो बातें करनी है, लेकिन अब प्रॉब्लम ये होती है कुछ लोगों की बातें आपने सुननी होती है और कुछ लोगों की आपने कहाँ से निकाल देनी निकाल देनी होती है।
हाँ। हाँ हाँ। जी बिल्कुल। हाँ। इग्नोर हाँ हाँ। हाँ।
फॉर एग्जांपल हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे रिश्तेदार ऐसे होते हैं जिनकी वजह से हम बहुत सारे डिसीजंस नहीं ले पाते, लेकिन जब at the end of the day हम देखते हैं उन रिश्तेदारों की हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंस है, जब उनका हमारी ज़िंदगी में कोई अमल दखल ही नहीं है तो फिर हम उनकी क्या कहेंगे पे क्यों इतना निर्भर होके बैठे।
सफ़र करते हैं लाइफ में। हाँ। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
जैसे कि ऐसा तो मैंने किसी की बड़ी खूबसूरत बात पढ़ी, कहीं पढ़ी कि रिश्तेदार तो बेसिकली आपको छत देने के लिए होते हैं, और जब आपको ज़रूरत पड़े उस छत की और जब आप ज़रूरत के लिए जाएं रिश्तेदारों के पास या मोहल्ले वालों के पास और वो वहाँ पे तब आपको डिनाई कर दें कि नहीं जी नहीं हम तो नहीं कर सकते, और तब खामोश रहें, तो तब उन लोगों के कहने से आपकी ज़िंदगी पे क्या फ़र्क पड़ना चाहिए, क्यों फ़र्क पड़ना चाहिए?
हम्म हम्म, हाँ। हाँ। हाँ हाँ। क्यों? हाँ क्यों पड़ेगा?
आप उनके बारे में सुने ही मत, जो भी सुने उन्हें इग्नोर कर दें, क्योंकि उन्होंने आपकी ज़िंदगी में कुछ नहीं करना सिवाय बातें करने के, ठीक है, सिर्फ उन लोगों की जो कि आपकी केयर नहीं करते।
हाँ हाँ। बिल्कुल। नहीं करते।
जबकि इसके बरअक्स फॉर एग्जांपल इस शादी पे कुछ ऐसा बंदा, फॉर एग्जांपल ये किसी और शादी करी होती है और जुनैद इन्हें आके ऐसा कहता कि आपको ये नहीं करना चाहिए, तो उन लोगों की बातें आपको सुननी चाहिए, उनका एहतराम करना चाहिए।
हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ क्योंकि वो आपकी खैर ख्वाह हैं।
जो खैर ख्वाह होते हैं, जब ये आप, आप कहते हैं कि लोग क्या कहेंगे कि फ़िक्र करना ही छोड़ दो, नहीं, आपने ये नहीं कहना, आपने कहना है उन लोगों की बातें की फ़िक्र नहीं करनी जिनका आपकी ज़िंदगी में कोई अमल दखल नहीं है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ।
सो इस इस मोटो को जो है आ, होना चाहिए।
कोई हैशटैग चलाएं इसके लिए? हाँ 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 हाँ।
ऑनेस्टली ये हमने बहुत गलत एक एग्जाम्पल सेट कर दिया कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे। आ, हाँ, मतलब आ, अगर कोई इंसान आपका खैर ख्वाह है और उसको आप ये वाला आ, गोली नहीं खिला सकते कि मेरे में फ़र्क नहीं, लोग क्या कहेंगे, मेरे परवाह नहीं है।
केयर फॉर केयरिंग पीपल, इस तरह का कुछ। हाँ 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 हाँ। लोग क्या कहेंगे? हाँ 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 हाँ।
So that's what I want to say about Chauraha.
बहुत अच्छा Message है।
सो आगे चलते हैं। उससे नहीं, एक और आखिरी बात कह दूं कि जब हम एक जगह पे रहते हैं तो हम आ, हमें मैटर करती हैं, हम एक सोसाइटी का पार्ट हैं, और तब ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं।
हाँ हाँ हाँ। जी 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 जी।
तो खैर मैंने कहा ये आखिरी लाइन इसमें कंक्लूजन के लिए बहुत ज़रूरी है।
हाँ। जी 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 बिल्कुल, क्योंकि हम जंगल में नहीं रह रहे।
तो जब जंगल में नहीं रहते तो चलते हैं जी नेक्स्ट ड्रामा की सीरियल की तरफ। आ, मेरे ख्याल में Wehem है,
हो रहा है Wehem,
हो रहा है Wehem, हो रहा है Wehem जी।
Wehem. तो Wehem बहुत बुरी बीमारी है यार, आप सबको बचना चाहिए Wehem से। यहाँ लेकिन यहाँ पे तो Wehem प्लांटेड है अरसलान, और बड़ा मुझे मज़ा आ रहा है, बड़ा इंट्रीग कर रहा है वो शमीम हिलाली का करेक्टर और और सवेरा नदीम का करेक्टर, कि उनको पता है शमीम हिलाली को, मतलब वो कहती भी हैं कि इसे असल जो प्लेट है ना, जो मिर्चों वाले हलवे वाली, वो उसने साइड पे कर दी, मुझे अब दूसरी प्लेट लेके आ रही है।
हम्म
तो वो उसके ऊपर मुझे सवेरा नदीम का एक डायलॉग बड़ा पसंद आया था, वो कहाँ गया, अल्लाह, हाय, हाँ
एक तो इसकी आधा Tv Lounge का टाइम इसी चीज़ में ज़ाया हो जाता है कि मून अपनी डायरी में भी ढूंढने में से टाइम लगता है।
हाँ हाँ हाँ, ए, ए इतना प्यारा डायलॉग वो कहती है, वो कहती है कि मेरे करेक्टर के ऊपर आवाज़ उठाने वाले हर बंदे के साथ यही होगा, मतलब जो मेरा किरदार कशी करेगा उस, हाँ जब मेरे किरदार कशी जो जो बंदा करेगा उसके साथ मैं यही करूँगी।
इसे चाहे एपिसोड लगा लिया करो। हाँ हाँ हाँ, ये कहती है, कहती है किरदार कशी करने वाले में। हाँ,
मुझे बड़ा पसंद आया। अब एक औरत है, वो सारी ज़िंदगी अपने शोहर के बगैर उसने गुजारी है, और शोहर को भी आपने भेजा, आंटी शमीम हिलाली अम्मा भी आपने
तो इसका मतलब <laughs> इसका मतलब बहुएं जो है वो अपनी सासों को जहर देने लग जाए।
जहर ना दें, इस तरह छोटे मोटे एडवेंचर करते रहे लाइफ में, <laughs> कभी हलवे में मिर्चें डाल दी, ठीक है,
कितनी गलत बात है ये, बहुत गलत, आपने नहीं करना।
कभी सा, कभी कभी सालन में चीनी डाल दी, कभी नमक तेज कर दिया।
नहीं नहीं, ज्यादा मिर्चें डालनी होती हैं, चाय में नमक मिर्चें डाली थी ऐसे भर भर के।
अच्छा ओके, हाँ, चाय में मिर्चें डाली थी और आज हलवे में मिर्चें डाली है, तो इतने छोटे मोटे एडवेंचर कर लेने चाहिए इस तरह की सासों के साथ।
हाँ
तो तुम देखो ना तुमने किस तरह क्या किया उस बेचारी के साथ, मतलब उसकी जवानी की तकरीबन पंद्रह बीस साल उसको तुम ताने ही देती रही हो कि तुम तुम्हारे तो पार्लर में गैर मर्द आते हैं और ये होता है और वो होता है और इस तरह के उसके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं। खैर आपने छोटा सा जी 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 हम्म
अच्छा, एक बात मैं आपको कहूँ आपकी इम्प्रूवमेंट के लिए, जो बातें आप पिछले एपिसोड में कह चुके होते हैं ना वो इधर दोबारा ना मत कीजिए कीजिए।
अगर बातें वो पिछली एपिसोड में डिस्कस हो रही हैं ड्रामे में और इस एपिसोड में भी हो रही तो वो क्यों ना करें? अब ड्रामे में भी तो रेपिटेशन हो रही है।
चलो करें। तो क्या मेरी बात सुने, मर्द पार्लर में इस बार फिर आए हैं?
आ गए होंगे, आ गए होंगे, मुझे क्या पता।
ये पिछले एपिसोड की बात है। बकवास। चलो
अच्छा
एक मक्खी आपको बहुत तंग कर रही है।
मुझे एक मक्खी भी तंग करे और एक मक्खा भी तंग कर रहा है।
अच्छा चलो बोले।
अच्छा खैर, तो यार ब, ब, मुझे उसकी जो रोमांस है थोड़ा सा बेचारा बाबर अली ने कोशिश की जो सवेरा नदीम के साथ, वो बड़ा प्यारा सीन था जब वो कहता कि मैं तो, उसने ऐसे ऐसे हाथ उसके उसके उधर रखा है,
हम्म। वो रोमांस नहीं था, नहीं इसको कहते हैं, नहीं नहीं, गलत वर्ड होता है एक, हरासमेंट थी ये।
तसल्ली देना, दिलासा देना, हरासमेंट थी।
जी
अच्छा मैं इस पॉइंट पे नहीं पहुंच पाया, मुझे लगा कि इनके बीच में कोई चक्कर हो शायद।
शर्म करो तुम, वो हरासमेंट थी बाकायदा तौर पे।
अच्छा इसीलिए वो भाग गई बेचारी रुखसाना फ़ौरन।
जी
अच्छा मुझे माफ़ करिएगा व्यूअर्स, मेरा थोड़ा सा
रोमांस, शर्म करो तुम।
मुझे फ्लैशबैक्स बड़े पसंद आए, मैं रोने लग गया सवेरा नदीम के साथ जब उसके सारे फ्लैश बैक्स आते कि कैसे अनवर गया और कैसे फिर वो मिसिंग हो गया और कैसे फिर मैं अपने बच्चों को स्कूल से हटवा दिया मैंने क्योंकि मेरे पास पैसे नहीं थे, और कैसे ये दोबारा खावर आया मेरी मदद करने।
हाँ अच्छा। हम्म।
तो मुझे बड़ा दुख हुआ, मतलब एक औरत की ज़िंदगी जिसका शोहर बाहर कहीं अब्रोड गया हो और वो पैसे भी ना भेजता हो तो बड़ी मुश्किल उनकी ज़िंदगी हो जाती है। ये मक्खी ने मुझे बर्बाद किया हुआ है, तो बड़ा बड़े दुख की बात है। मैं इस तरह की रियल लाइफ में बहुत सारी स्टोरीज़ को जानता हूँ और मैं उन, मेरी सिंपैथी सारी उन औरतों के साथ है और मैं बिल्कुल साथ हूँ रुखसाना के।
जी
रुखसाना बेटा शाबाश, जो करना है करो, गरम मसाला डाल दो अपने बेटों के साथ, वो थोड़ा सा गलत कर रही है।
गरम मसाला डाल दें एक हमारी जाने वाली आंटी की तरह पेट खराब हो सबके, गरम मसाला डाल के।
हाय अल्लाह, तो वो तो जमाल गोटा डालती है, वो गरम मसाला भी नहीं डालती। <laughs> तो ना मुझे बड़ा, मुझे खैर
अच्छा खैर हाँ चलो बस कर दो, बहुत ही हो गया रहता है अभी।
नहीं, अभी तो खा उसकी इन दोनों के बच्चों की बातें होनी है, फरीद की और उसकी, कि उसने सारी ज़िंदगी उनको इंडिपेंडेंट इसलिए नहीं बनाया कि सारी ज़िंदगी मैं उन पे हुक्म चला सकूं और सारा कुछ कर सकूं।
चलो करो, अच्छा चलो करो करो, अच्छा करो करो
तो वो भी एक एक प्लॉट है।
जी।
एक हमारी फ्रेंड का प्लॉट है यार, वो जो हीरोइन है ड्रामे की, क्या नाम है उसका, ईशल का प्लॉट है। ईशल का बाप भी नहीं चाहता कि वो उससे शादी करे। तो ड्रामे में बहुत कुछ चल रहा है। और ये एक ना, अच्छा आपको फील आई है कि पुराना ड्रामा हम देख रहे हैं उन्नीस सौ दो हज़ार ग्यारह बारह तेरह का, उन्नीस सौ नहीं दो
उन्नीस सौ दो हज़ार ग्यारह बारह गाइस, उन्नीस सौ दो हज़ार ग्यारह बारह, दो हज़ार ग्यारह में ना जो है बहुत छोटा था जो
मात के ज़माने का लगा लो।
शर्म करो तुम थोड़ी, वो क्या नाम है उसका बेटा, नुमान इजाज का बेटा था बेचारा, बहुत छोटू सा था। दो हज़ार चौदह में तो मैंने उसे एक सिनेमा में देखा था।
मुझे लगता है कि किस्सा मेहरबानों का जो है वो जावियार का पहला ड्रामा नहीं, जावियार ने पहले ये ड्रामा शूट किया था Wehem, जो कि डब्बे में बंद हो गया तो उन्होंने दोबारा रिलीज किया है।
हो सकता है, लेकिन
उसका ट्रीटमेंट बहुत पुराना है अरसलान, आप देखो ना, आपको खुद फील होता फील आता होगा कि हम पुराना ड्रामा देख रहे हैं या किसी ड्रामे को हम रिपीट पे देख रहे हैं, हम एक फ्रेश नया ड्रामा नहीं देख रहे।
हो रहा है Wehem, हाँ <laughs>
अच्छा ये भी उनका इंटेंशनल है? होए वाह, गुड लक। चलो जाए आप आए।
अच्छा आ, मेरे लिए Wehem वाज वेरी बोरिंग।
<laughs> नहीं यार नाम प्लीज, मजा आया मुझे।
नहीं नहीं मुझे अच्छा नहीं लगा, नहीं आ, मुझे ना बहुत टिपिकल लगने लग गया, बहुत वेरी टिपिकल।
सवेरा नदीम के खिलाफ मैं एक लफ्ज नहीं सुन सकता। हम्म
जिस तरह से किंजा ने एंड में खुदकुशी करने की कोशिश की है, it was very boring for me.
हम्म यार उसने खुदकुशी की कोशिश, उसका एक्सीडेंट हुआ है, accident हुआ है बाबा, accident किसी का भी हो सकता है।
I don't like this, I don't like तेज गाड़ी चलाने वाला सीन, ठीक है।
अच्छा हाँ ये है, हाँ स्पीड थ्रिल्स बट किल्स,
इसके अलावा हाँ, लेकिन मुझे एक बात बताएं, नाइल जो है इसमें इनका नाम क्या है ओरिजिनल? अदनान समी।
Adnan Samad.
Adnan Samad जो है, मुझे तो लगता है कि ये इनके पहले बेटे हैं
हम्म खावर के उसके रुखसाना के,
जी, और रुखसाना का कोई लवर है जो एग्जिस्ट करता है जी, और रुखसाना ने ही मुझे लगता है अपने हस्बैंड को किल कराया है, कुछ तो है।
जिसे वो फ़ोन पे बातें करती है, मिसिंग करवाया है।
अब रह गई है रास्ते का कांटा सिर्फ सास, वो पिछले कुछ अरसे से, पिछले बीस सालों से Wehem में मर ही नहीं रही,
जी भाई बहन, तुम उसको मिर्चें खिला रही हो, तुम उसको सारा कुछ खिला रही हो, थोड़ा सा जहर ही डाल के दे दो।
वो भी ढीठ हड्डी है, ठीक है चलो खैर, सो यही है मेरे इस वीक की वो।
<laughs> कहती मैं भी नहीं जाऊंगी।
बाकी मून तो है वो तिया पांचा ही कर देते हैं पूरे ड्रामे का, मेरे लिए कुछ रखा ही नहीं आज आपके मून।
चले खैर, बिस्मिल्लाह करें।
खैर तो चलते हैं नेक्स्ट ड्रामा सीरियल की तरफ,
आखिरी ड्रामे की तरफ, जिसको सिर्फ अरसलान डिस्कस करेंगे, लेकिन कर लूंगा कोई नहीं।
आखिरी। सो चलते हैं आखिरी ड्रामा सीरियल की तरफ, जिसका नाम है mere humsafar।
जी मेरे हम सफ़र
आप एपिसोड काउंट बताएं कितनी एपिसोड थी मेरे हमसफ़र की?
28 27 थी।
सत्ताईसवीं। सत्ताईस किस्तों में क्या सीखा?
ये सीखा कि ड्रामा बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती हैं।
जैसे
एक राइटर चाहिए होता है
एक डायरेक्टर चाहिए होता है, कुछ एक्टर्स चाहिए होते हैं,
और सबसे ज़रूरी एक एक स्टोरी चाहिए होती है।
जो कि इसमें नहीं है।
मेरे हमसफ़र की स्टोरी हमसफ़र से मिलती जुलती होती जा रही है डे बाय डे।
अब तो वो इल्ज़ाम भी लगने लगा है, लगे हाथ तो पकड़े भी जाए जाने लगे हैं,
जी जी, वही समीन वही है, वही वो सब कुछ। तो मेरे हमसफ़र बस नाम भी देखो कॉपी कर ली।
नाम भी कॉपी कर लिया।
होए
क्या कर रही हैं आप सायरा रज़ा, प्लीज़।
आ, एक चीज़ मैंने कहना था कि एंगेजमेंट हो रही थी तो एंगेजमेंट में रूमी ही नहीं थी,
आपको रूमी की क्या रेलेवेंस नज़र आती है इस एंगेजमेंट में? हो सकता है वो उस दिन शूटिंग पे ना आई हो।
तो घर में हो रही थी मीन्स में।
शूटिंग?
सबसे जो बुरी चीज़ मैं आपको बताऊं, सबसे बुरी चीज़, खुर्रम ने गिफ्ट किए कांटे, ठीक है, उसको समीन को।
जी बताएं जी। हाँ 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 समीन को ऑब्वियसली।
अगले दिन सोफिया लेके आई, ये देखें अम्मा ये दिए हैं सोफिया उसने खुर्रम ने।
हाँ हाँ खुर्रम ने। हाँ
उस सीन में हाला का एक डायलॉग था कि जो है इस पे वो लगे हुए होंगे, नग लगे हुए होंगे।
हाँ क्या? हाँ हाँ जी
बेसिकली वो बताना ही चाह रही थी कि वो इन कांटों को ऑलरेडी जानती थी। उस सीन में हाला है ही नहीं, वॉइस ओवर।
हैं? अरे मैंने तो नोट ही नहीं किया।
जी ये बहुत कुछ हो गया, मोर का कौरमा बन गया।
अरे ये क्या हुआ?
<laughs> डन डन डन।
चाहत
अच्छा खैर इसके अलावा जो है बहुत वर्ष हो गया, खुर्रम खुद ब खुद ठीक हो गए।
हाँ उसका ज़मीर जाग पड़ा है फिला वजह।
ऐवें मिला सोचा समझे, ऐवें पहले शेरवानी पहन लेते मेरे बेटे, तुम ठीक हो जाते।
हाँ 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 हाँ।
उन्हें शेरवानी पहनी वो ठीक हो गया। और अब शाहजहां रह गई है, वो अब अगले किस्त में कुछ करेगी, देखते हैं, let's see क्या होता है।
अरसलान मुझे आप कहते हैं कि मैं जो है वो वायलेंट अल्फाज का इस्तेमाल ना करूं, लेकिन मेरे हमसफ़र के लिए मैं क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूं?
बोल दें जो बोलना चाह रहे हैं आज आप, बोलिए। लख लानत करोड़ लानत।
नहीं, C H and S H बस,
C H N S H क्या होगा?
ठीक है, बाकी बस छोड़ दो, छोड़ दो बस।
C H N S H.
यार क्या चाहते हैं इस ड्रामे की टीम वाले हमसे? मैंने इस दफ़ा तो यूट्यूब पे कमेंट्स भी देखे, मुझे बड़ा मज़ा आया। एक बंदे ने कमेंट किया हुआ है कि मेरे हमसफ़र में आज के बाद नहीं देखूंगा क्योंकि मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ थी वो हमज़ा था। तो मेरा भी यही सीन है कि आपने इतना प्लांट करोगे चीज़ों को, इतना प्लांट, आप किसी की नफ़रत में इतना आगे कैसे जा सकते हो भाई? शाहजहां मैडम को होश के नाहुन लो, तुम्हारा अपना बेटा है, तुम्हारे अपना, उसको हाला नजर आ रही है, उसको अपना बेटा नजर नहीं आ रहा।
And I want to I want to ask I want to ask Shahjahan चाहती समीन की शादी उससे कराना, समीन तो इवेंचुअली शादी कर गई खुर्रम के साथ, अब क्या है तुम्हारे पास जिसके लिए तुम,
हाँ हाँ, अब वो ये चाहती है ना कि अब हाला पकड़ी जाए किसी तरह।
उससे क्या होगा?
उसे ये होगा कि उसकी उसकी उसके अंदर की जो जो एक नफ़रत है वो उसको फल फूल मिलेंगे। और वो इस ड्रामे का नाम दुश्मन गलत नाम नंबर हम सफ़र कौन सा मेरा हम सफ़र हम सफ़र वो हाला अगली एपिसोड में जाकर हमको कह रही है कि हमजा के साथ मेरी शादी हादसाती तौर पे हुई थी।
फिर इस ड्रामे का नाम दुश्मन होना चाहिए था। हम्म
क्यों भाई, कौन सा हादसा ऐसा तेरे साथ हो गया था बहन? अब भूल जाओ उसको, अब तेरा इतना रोमांस चल रहा है तेरे बंदे के साथ, तुम लोग हनीमून भी मना के आ गए हो, अब तुम्हें याद आ रहा है कि हमजा के साथ मेरी शादी जो है वो हादसाती तौर पे प्रेग्नेंट।
फार्म हाउस पे प्रेग्नेंट भी है।
हाँ वो प्रेग्नेंट वाली बात आपने करनी थी, पता नहीं क्या मूड स्विंग्स आ रहे थे हाला को।
आप आप पूछे ना, मैं आपको बताता हूँ।
कौन सा सवाल था? अच्छा हाँ, मेरा सबसे बड़ा सवाल तो इस एपिसोड में ये है कि शाहजहां आ गई, हाला ने कहा मैं हमजा को सब कुछ खुद बताऊंगी।
सवाल ये था।
एतराफ़ जुर्म जो है ना वो जुर्म को कम कर देता है, और आप अगर किसी के आगे अपना एतराफ़ जुर्म करते तो वो बंदा आपसे प्यार करने लग जाता है। मैं हमजा को सब कुछ बता दूंगी, हमजा मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ, हमजा मैं आपको सब सच बता दूंगी, हमजा हम सीन कट हुआ उसके बाद कुछ भी नहीं।
हाँ, मूड स्विंग्स, प्रेगनेंस प्रेगनेंसी में बहुत मूड स्विंग्स आते हैं, आपको पता ही नहीं।
क्यों भाई? तो प्रेगनेंसी हमें तो बताओ कि आगे इस सीन में क्या हुआ था, किस तरह उसने शाहजहां ने रोका था हाला को बताने से, क्या हुआ था? इतनी इतनी आप क्रिएटिव लिबर्टियां लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं मेरे हमसे।
लॉजिकल है।
नो, इलॉजिकल है। आप बताएं प्लीज कमेंट सेक्शन में कि लॉजिकल था या इलॉजिकल था।
चलो बस करें।
इलॉजिकल इलॉजिकल था।
इन लॉजिकल
तो मैं तो ब, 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 बहुत अगर मेरी बात सुने, अगर हमने एआरवाई पे इस तरह के ड्रामे देखने तो हम स्टार प्लस में साथ निभाना साथिया क्यों ना देखें।
वो ज़्यादा अच्छा है।
हाँ वो ज़्यादा अच्छा है, राशि बहू वाला कुकर में से चने निकाल दिए और खाली कुकर गैस पर चढ़ा दिया, चढ़ा दिया।
तो फिर आ, ये राशि, अच्छा ठीक है, तो काली तो लैपटॉप धो के नहीं चढ़ा दिया। अच्छा खैर, तो हाँ बा, नहीं बस इश्क करने आते हैं उसके खुर्रम के साथ, बाकी जो है ना सब चीज़ें।
हाला भी इतनी ही बेवकूफ़ है वैसे। हाँ हाँ तो हम्म, हाँ
खैर चलो दैट्स इट. ये रहा था इस वीक का Tv Lounge. I hope आपको पसंद आया।
ईद मुबारक
ईद मुबारक अगेन। एंड एहसन को बहुत मिस किया मेरे तो थ्रू आउट द एपिसोड मेरे अंदर उदासी रही, तो ये तो बहुत खुश हैं आज, खुश कि ऐसा नहीं है
जी। हाँ मैं क्यों खुश हूँ? हाय अल्लाह, मैं क्यों खुश होने लगा ऐसा? मैं कोई उसका राइवलरी है मेरी उसके साथ चल रही है?
जी।
No please
He was very happy. Ahsan पूरा एपिसोड देखना।
Ahsan, I love you, I miss you so much.
अल्लाह आपकी सेहत ठीक करे।
हाँ आमीन, अल्लाह ताला को शिफाए कामिला और आजिला अता करे। ठीक है,
ईद के तवस्सुत से कोई पैगाम देना चाहे?
ईद के तवस्सुत से मेरा यही पैगाम है कि ईद का दूसरा दिन खैर हो चुका है। अगर ये ईद से पहले हम शो चलाते तो मैं आपको ज़रूर कहता कि जो अल्लाह ताला ने कुर्बानी के हिस्से दिए ना वही किया करें, फ्रिजें भरने से कुछ भी नहीं होगा। बहुत फ्रिजें मैंने लोगों के देखे, लोगों के गोश्त ख़राब हो जाते हैं, गल सड़ जाते हैं। अगले साल की ईद जब तक आती तब तक उनका गोश्त पड़ा होता है कुछ लोगों का। मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूँ।
कमाल है ना ये।
हाँ वो बहुत बड़ा कमाल है, उनके फ्रीज़र का भी हौसला है कि उन्होंने सालों साल गोश्त को संभाल के रखा है। तो भाई खुदा के लिए गोश्त जो है ना वो अल्लाह ताला ने जो तकसीम बताई है वही किया करें।
<laughs> और वो तकसीम भी फॉलो किया करें, एक रिश्तेदारों को भी भेजा करें।
हाँ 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 हाँ
कुर्बानी करके सारा आप कहें ना सारा गरीबों को दे दें, ये it's not allowed.
हाँ सारा गरीबों को भी नहीं देना, हाँ फिर सारा रिश्तेदारों को भी नहीं देना।
हाँ सारा रिश्तेदारों को भी नहीं देना। एक ये भी होता है अपने घर का हिस्सा भी दे, उन्होंने देता उन्होंने दे देने।
हाँ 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 तो ये भी नहीं ना, खुद भी खाएं, ठीक है, खुद भी खाएं, दूसरों को भी खिलाएं।
हाँ हाँ खुद भी खाएं और बराबर बराबर तीन हिस्से, ठीक है।
हाँ ओजड़ी और गुर्दे कपूरे और कलेजी और चिचड़े, ये चीज़ें जो है ना वो पहले साइड पे लगा दे। ये मैंने मुझे कई घरों से कई घरों से प्लेटें आती है, उसमें दो टुकड़े ओजड़ी के होते हैं, दो कलेजी दो कलेजी की बोटियाँ होती है, दो पिपड़े की होती है, दो हड्डियाँ होती है और एक बोटी होती है।
<laughs> फेफड़ा भी होता है।
तो वो क्या बंदा पकाए, वो अजीब तरह से खिचड़ी बन जाती है। मतलब ओजड़ी एक अलहदा पकाने वाली डिश है, कलेजी एक अलहदा पकाने वाली डिश है।
मैंने लाइफ में नहीं देखा किसी ने ओजड़ी भेजी हुई, तुम बकवास कर रहे हो।
तुम पत्तों की आओ, मैं तुम्हें दिखाऊंगा।
<laughs> इसी के साथ ही ये जो है ना, ये सुबह से शो कहीं और जा रहा है।
जी इस दफा Feedback नहीं लेंगे आप?
Feedback ले लो। अच्छा चलो Feedback ले लेते हैं थोड़ा सा।
ले लो थोड़ा सा।
अभी इस बार वैसे बहुत सारा Feedback है। चलें जी Feedback स्टार्ट कर लेते हैं। Feedback में जी सबसे पहला जो Feedback आया है, सबसे पहले तो इंटरनेट होना बहुत ज़रूरी है Feedback पढ़ने के लिए, ठीक है। <laughs>
Feedback में सबसे ज्यादा लोगों ने पूछा कि Fraud कहाँ है, तो वो हमने बता दिया है
वो हमने बात बात डिस्कस कर ली। आ, इसके अलावा वो कहते हैं कि आ, वो कह, <laughs> एक बंदे ने कहा है नाइस रिव्यूज ना I don't watch.
X Y Z.
Ji agree with you guys, Hubs is doing great.
हम
I फिर आपके ये टेलर वन वन एट कहते हैं।
जी जी
फिर एम एस के कहते हैं I agree with Moon, it's not only you but everyone who aren't who are not actually liking Jahanara and Bakhtiyar's romance for the love triangle.
जी, बहुत गंदा Romance है।
Because of them, the show tanked. I love the whole Shahzeb and Zulekha scene and I feel this couple will be uh, ये मुझे नहीं कुछ समझ आ रही। <laughs> Anxiety with push and pull pull relationship.
अंग्रेजी है ना, छोड़ दें।
<laughs> As we know, Zulekha doesn't like Shahzeb. People aren't enjoying this show because of bad characters, poor execution, slow pace and bad editing.
Yes agree.
If you read the YouTube comments, everyone skips Jahanara and Bakhtiyar and Roshanara scene.
या
So what Hum TV should do is cut some of their scenes and show more of Shahzeb, Kaiser and now Zulekha.
अब मुझे समझ आ रही है कि फरहान सईद ने क्यों कहा था कि मैं badshah begum करके खुश नहीं हूँ।
है ना?
हाँ,
ओके. Uh, एस जाहिद कहते हैं toxicity is in every drama of Pakistan. I agree with you hundred percent.
no doubt, can not agree more.
हाँ। जीनियस बटीज कहते हैं माशाल्लाह awesome episode, hate Sang-e-Mah last episode they glorify suicide again and promoted by showing true love. क्या Message दिया यंगस्टर्स को?
Same same. हाँ
पहले ही लड़के लड़कियां घर से भाग रहे हैं और अब इश्क के लिए सुसाइड करेंगे।
जी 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 बिल्कुल, आप आ, आपके पॉइंट से हम एग्री करते हैं, हमने ये डिस्कस भी किया आज।
ट्रू, that's it. बाकी वो Fraud की क्यूरीज हैं बहुत सारी।
हाँ हाँ ओके, मैं कह चुका हूँ ईद के बारे में, और उसके अलावा मैं कहना चाहूँगा कि आपको अगर हमारा शो पसंद आता है तो काइंडली वीडियो को भी लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें।
जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
हो सकता है कोई आपके दोस्त ऐसे हों जिनको ड्रामा डिस्कशन में इंटरेस्ट हो तो वो भी देखना पसंद करें आपके साथ बैठ के शो, क्योंकि हमने कुछ शो इस तरह से शुरू किए थे कि मैं कुछ शो देखता था तो मैं कहता था अरसलान ये उन्होंने इस दफ़ा इस एपिसोड में ये डिस्कस किया तो ये बड़ा मज़ा आया। तो उस तरह से हो सकता है आपके फ्रेंड्स को भी हमारा शो पसंद आए।
जी।
तो शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और चलते हैं अरसलान की तरफ।
<laughs> आ, जी आ, मैं ये कहूँगा कि ईद का जो है त्यौहार है तो अप, आजकल बहुत मुल्क में बुरे हाल है महंगाई के तो अपने आसपास गरीब रिश्तेदारों को ज़रूर ख्याल रखें।
जी। बिल्कुल।
आ, रिश्ता आ, रिश्ता <laughs>
रिश्ता कहाँ पहुंचे हुए अरसलान, आपका रिश्ता तो नहीं आ गया कहीं से?
नहीं, मैं कहना चाह रहा था कि गोश्त बांटते वक्त इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें कि उन लोगों को गोश्त ज़रूर भेजें जो लोग कुर्बानी नहीं कर पाए और दूसरा ये कि जो लोग गोश्त अब अफोर्ड भी नहीं कर पा रहे तो उन लोगों को प्रायोरिटाइज़ करें, उन रिश्तेदारों को प्रायोरिटाइज़ करें और उन गरीब लोगों को प्रायोरिटाइज़ करें।
जी हाँ बिल्कुल ऐसे ही है। जी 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 उन रिश्तेदारों को प्रायोरिटाइज ना करें जो ऑलरेडी कुर्बानी खुद भी कर रहे हैं।
कुर्बानी करें और फिर वो इस अच्छा उनका एक ये भी एक होता है ना कि जी हमने कुर्बानी आपका हिस्सा नहीं आया इस दफ़ा हमें, ठीक है ना, तो ये चीज़ें आप ज़रा इंश्योर करें।
हाँ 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 हाँ। अच्छा, मैंने एक बंदे का सुना, वो बंदा कहता हमारे सिर्फ एक ही फैमिली में रिश्तेदार है, तो हमारा जो तीसरा हिस्सा है वो सिर्फ एक ही फैमिली को चला जाता है सारा, इस तरह भी होता है।
तो ये भी होता है।
हाँ
तो खैर दैट्स इट. हमारे शो को लाइक करें और कोई सजेशन हो तो ज़रूर बताएं क्योंकि पसंद आपकी पेशकश हमारी।
बिल्कुल।
मज़ीद इस तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
जी
Thank you for watching this video. मुझे और मून को दीजिए इजाज़त।
जी
अल्लाह हाफ़िज़।
अल्लाह हाफिज़।